जय हिंद दोस्तों, मैं नवीन शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सब एकदम अच्छे हैं, एकदम बेहतरीन हैं। एक बार सारे प्यारे दोस्त बताएंगे आप सब कैसे हैं। उम्मीद करूंगा बहुत अच्छे होंगे, बहुत बेहतरीन होंगे। और प्यारे बच्चे, आप सारे लोग जानते हैं एसएससी जीडी के एग्जाम आज यानी कि 10 जनवरी से शुरू हो चुके हैं। और सब बच्चों के थोड़ा सा चिंता का एक कारण रहा कि दरअसल में अगर बात करें जो एसएससी का सिलेबस था, आपके अगर मैथ की हम बात करते हैं, रीजनिंग की बात करते हैं, तो अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग चली। हिंदी की भी बात करें, हिंदी में भी एसएससी अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग चली, लेकिन प्यारे बच्चे 18 प्रश्नों तक, 18 प्रश्न के अलावा किसी किसी प्यारे बच्चे सेट में एक और किसी किसी सेट में दो क्वेश्चन ऐसे पूछे गए जो आपके प्यारे बच्चे एसएससी जीडी के सिलेबस में जो आज तक एसएससी जीडी का एग्जाम होता आया है उसके अनुरूप नहीं थे। यानी आपका दो क्वेश्चन अगर हम बोले कि सिलेबस से बाहर पूछ रहा है, और वो दो क्वेश्चन प्यारे बच्चे कौन से चैप्टर से पूछ रहा है तो वो मैं आपको बता देता हूं। उसके लिए चैप्टर हैं आपके संज्ञा से लेकर के अव्यय तक, यानी संज्ञा सर्वनाम से भी क्वेश्चन आपको देखने को मिले आज आपके प्यारे बच्चे थर्ड शिफ्ट में, ठीक है। क्रिया से क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं, पहली ही शिफ्ट में मिला। विशेषण से क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं, और साथ में प्यारे बच्चे आपका वाच्य से और अव्यय से, यानी ये छह टॉपिक हैं मैं आपको बता देता हूं आज की क्लास में। लेकिन अगर हम बात करें प्यारे बच्चे तो बहुत मतलब बेसिक क्वेश्चन पूछ रहा है। तो जो बच्चे पहले से हिंदी पढ़ चुके थे, जिनकी प्यारे बच्चे हिंदी पर थोड़ी पकड़ पहले से थी, यानी किसी ऐसे एग्जाम की तैयारी करते थे जिसमें हिंदी आती है, तो उन बच्चों को तो आज भी 20/20 करने में कोई दिक्कत नहीं आ रही। लेकिन जो फ्रेशर बच्चे हैं, फ्रेशर बच्चे से मतलब जिसने एसएससी जीडी के लिए ही सिर्फ तैयारी शुरू की, उस बच्चे को जिसने व्याकरण हिंदी की कभी पढ़ी नहीं है, उसको उन एक से दो क्वेश्चन में बहुत प्यारे बच्चे देखते हैं कि मशक्कत करनी पड़ सकती है और उसकी समझ से बाहर वो क्वेश्चन हो सकते हैं। और एक एक प्रश्न आपकी परीक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो प्यारे बच्चे उन सभी चैप्टर को हम इस आगे आने वाली एक से डेढ़ घंटे की क्लास में कर लेंगे कि कितनी बेसिक चीज़ें आपसे पूछी जा रही हैं। तो मैं आपको पहले बता देता हूं क्या हम पढ़ने वाले हैं प्यारे बच्चे। एक तो हम इसमें संज्ञा के बारे में पढ़ेंगे, संज्ञा के बारे में पढ़ेंगे। दूसरा प्यारे बच्चे हम इसमें चैप्टर पढ़ेंगे सर्वनाम के बारे में, कौन सी बेसिक चीज़ों से क्वेश्चन आपके बनेंगे, ठीक है। तीसरा प्यारे बच्चे इसमें हम क्रिया पढ़ेंगे, और चौथा प्यारे बच्चे इसमें हम विशेषण को पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? चौथा इसमें हम विशेषण को पढ़ेंगे, और पांचवा प्यारे बच्चे हम इसमें पढ़ेंगे वाच्य। बहुत बेसिक चीजें हैं, आप बहुत ध्यान से अगर समझोगे तो बड़े आराम से आप लोगों के समझ में आएंगी, ठीक है। और छठा चैप्टर है अव्यय, यानी जिसको आप पार्ट ऑफ स्पीच भी कह सकते हैं।
तो यहां से प्यारे बच्चे आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो ये सारे अध्याय हम लोगों को पढ़ने हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या बोलेंगे, संज्ञा से शुरू करेंगे और उम्मीद करूंगा आगे आने वाले प्यारे बच्चे लगभग डेढ़ से दो घंटे आप लोग मेरे साथ ही रहेंगे और बहुत अच्छे से जो चीज़ें मैं आपको समझाने जा रहा हूं वो चीज़ों को आप समझेंगे। ठीक है, तो शुरू करते हैं प्यारे बच्चे। शुरू करेंगे पहले चैप्टर से प्यारे बच्चे, संज्ञा से। ठीक है, तो क्या पढ़ना है हम लोगों को? सबसे पहले हम शुरू करते हैं प्यारे बच्चे आपका संज्ञा को। संज्ञा होता क्या है? तो किसी भी चीज की परिभाषा जानना बहुत महत्वपूर्ण है। तो आप कहेंगे भैया किसी, क्या बोलोगे, इसकी अगर परिभाषा की हम बात करते हैं तो आप कहेंगे किसी व्यक्ति वस्तु, क्या बोलोगे, किसी व्यक्ति वस्तु, किसी व्यक्ति वस्तु स्थान, ठीक है, स्थान, गुण, गुण दोष के नाम को, गुण दोष के नाम को, जिसको हम भाव भी कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, भाव भी कह सकते हैं, ये नाम को, नाम को क्या बोलते हैं हम, संज्ञा कहते हैं। क्या बोलेंगे इसको, हम संज्ञा कहते हैं। ठीक है, तो आप लोग प्यारे बच्चे मुझे एक एक उदाहरण बताएं। आप कहेंगे भैया किसी के नाम को, तो व्यक्ति का नाम प्यारे बच्चे क्या हो सकता है? जैसे आप ही के नाम की मैं बात करूं तो आप क्या कहेंगे भैया इसके उदाहरण हो सकते हैं क्या क्या। अगर हम इसके उदाहरण की बात करते हैं प्यारे बच्चे, तो व्यक्ति यानी कि व्यक्ति का नाम राम हो गया। किसी वस्तु के नाम की अगर हम बात करते हैं प्यारे बच्चे, वो कुर्सी हो सकती है कोई वस्तु। स्थान की हम अगर बात करते हैं तो स्थान प्यारे बच्चे कोई भी हो सकता है। आपका अगर स्थान मैं बात करूं उत्तर प्रदेश हो सकता है, ठीक है, कोई भी स्थान हो सकता है, यानी आदि हो गया। ये क्या है? अब मैंने बोला कि गुण या दोष, यानी किसी के प्यारे बच्चे गुण में अच्छाई आ सकती है और किसी के दोष में उसकी क्या आ सकती है, बुराई आ सकती है। ठीक है, ये सब क्या होती हैं, संज्ञा होती है। एक बार अपनी आंखें बंद करो और सोचो इस दुनिया में जो कुछ भी है वो संज्ञा है। आंखें बंद करो और कुछ इमेजिन करो, फिर आप ये पाओगे दुनिया में भैया मैं अभी दीवार देख पा रहा हूं, दीवार हाँ जी एक संज्ञा है। मैं पंखा भैया देख पा रहा हूं, संज्ञा है। मेरे सामने ये टेबल है, किताब है, कॉपी है, पेन है, घर है, छत है। तो क्या बोलोगे भैया ये सब संज्ञा है। नदी है, पेड़ है, जमीन है, क्या है, सब कुछ संज्ञा है। तो जो सब कुछ आप देख पाते हैं या जो नहीं देख पाते हैं वो क्या है, वो संज्ञा है। ठीक है, इतनी बात समझें। अब मैं बात करता हूं संज्ञा के भेद। क्या बात करेंगे? अब हम बात करने वाले हैं संज्ञा के भेद। कितने भेद होते हैं संज्ञा के, कौन-कौन बच्चा जानता है? तो जो जानते भी हो ना इसको, वो भी एक बार पढ़ लेना, एक से डेढ़ घंटे में सारी चीजों का रिवीजन हो जाएगा, तो इसमें कोई आप लोगों का घाटा नहीं है।
अच्छा, संज्ञा के भेद में प्यारे बच्चे पहली संज्ञा आती है आपकी व्यक्तिवाचक संज्ञा। क्या बोलोगे? व्यक्तिवाचक संज्ञा आती है, ठीक है, व्यक्तिवाचक संज्ञा। दूसरी संज्ञा कौन सी आती है हमारी? दूसरी संज्ञा इसमें आती है प्यारे बच्चे आपका जातिवाचक। क्या बोलोगे? दूसरी संज्ञा भैया जी इसमें आती है जातिवाचक संज्ञा, ठीक है। तीसरी संज्ञा इसमें कौन सी आती है आपका जातिवाचक के अलावा अगर हम बात करते हैं तो हम कह देंगे भाववाचक संज्ञा इसमें आती है। कौन सी? भाववाचक संज्ञा इसमें आएगी, ठीक है जी। अब समझना प्यारे बच्चे, तो मैंने बोला कि संज्ञा के भेद तीन है, लेकिन किसमें? आधुनिक हिंदी में तीन भेद हैं। प्राचीन हिंदी में क्या बोलते थे? क्या बोलेंगे? जातिवाचक के अंतर्गत ही दो संज्ञाएं और आती हैं। एक प्यारे बच्चे समूहवाचक, क्या बोलोगे? समूहवाचक। और एक होती है प्यारे बच्चे आपका पदार्थवाचक, जिसको हम द्रव्यवाचक, अंग्रेजी में जिसको आप मटेरियल नाउन पढ़ते हुए आए होंगे, तो ये क्या है आपका? द्रव्यवाचक है। तो कहने का मतलब है प्राचीन में पांच थे, आधुनिक में तीन है। तो आज इन तीनों से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बड़े ध्यान से समझेंगे ये क्या होती हैं भैया, हम कैसे पहचान पाएंगे और कैसा क्वेश्चन पूछा जाएगा। अभी मैं आपको क्वेश्चन भी दिखाऊंगा प्यारे बच्चे। तो संज्ञा के भेद कितने? आधुनिक रूप से तीन। बड़े ध्यान से समझना। अब मैं पूछूं आपसे, अगर पहले भेद की हम बात करें व्यक्तिवाचक, भैया हम क्या तीन लाइन से पहचान सकते हैं? सिर्फ ये तीन लाइन पढ़ना प्यारे बच्चे और संज्ञा क्लियर। व्यक्तिवाचक संज्ञा कैसी होती है? एक वचन होती है। कैसी होती है? एक वचन होती है। वो दृश्य भी होती है, यानी वो दिखती भी है। क्या बोला मैंने? कि वो दिखती भी है, और याद रख लेना वो दुनिया में अकेली होती है। ये किताब की परिभाषा नहीं है, ये मेरी परिभाषा है, लेकिन आप लोग इससे समझ सकते हैं आसानी से। वो क्या होती है? वो दुनिया में अकेली होती है। ऐसे नहीं मतलब कि जैसे कोई कोई अकेला रहता है तो वो वाला अकेलापन नहीं, मतलब दुनिया में इसके जैसा कोई और नहीं होता, दुनिया में इसके जैसा कोई और नहीं होता। जैसे अगर मैं बात करूं, राम शब्द है, राम किसी का नाम है भैया, राम। बबीता किसी का नाम है। मुझे आप छोटी चीजें बताना। तो जो राम है, जो व्यक्ति का नाम है राम, इंसान जो राम है, बबीता जो है वो दिखती है या नहीं? हाँ या ना? बोले ये दृश्य है या नहीं है, विजुअल है ये या नहीं है? आप कहेंगे भैया दृश्य तो है, कोई बबीता आपके पड़ोस में होगी, आपको दिखती होगी या नहीं? राम आपके पड़ोस में है, आपको दिखता होगा या नहीं? अच्छा, राम एक वचन है या नहीं है?
बोलो, राम एक वचन है या नहीं है? अच्छा, आप में से कोई ऐसा बच्चा है जो मुझे राम का बहुवचन बना के दिखा सके? आप कहेंगे नहीं। और दुनिया में अकेली होती है वो। आगरा दुनिया में अकेला है, बबीता दुनिया में अकेली है। बबीता नाम की बहुत सारी हो सकती है, लेकिन जो वो बबीता है वो विशेष है, उसके जैसी बबीता नहीं होती। आप कहेंगे नहीं भैया आप झूठ बोल रहे हैं, कहते हैं दुनिया में एक जैसी शकल के साथ लोग होते हैं। तो बच्चा शकल के साथ लोग होते हैं, पूरे शरीर के नहीं, इसीलिए हम बोलते हैं हम शकल। तो उनकी शकलें मिलती हैं, पूरा शरीर नहीं मिलता उनका, ठीक है। तो हम शकल इसीलिए कहा जाता है। तो क्या बोलोगे? हर कोई विशेष है। आप दुनिया में विशेष हो तो आप व्यक्तिवाचक संज्ञा हो। तो क्या बोलेंगे? आगरा हो गया भैया। आप अपने शहर का नाम सोचें, आप अपने इंटर कॉलेज का नाम सोचें, वो विशेष है। क्या बोलोगे? वो विशेष है, ठीक है। राम, बबीता, आगरा। अच्छा भैया, हम जातिवाचक को कैसे पहचानेंगे? तो दूसरी मैं आपको बता रहा हूं प्यारे बच्चे, जो जातिवाचक संज्ञा होती है, जातिवाचक संज्ञा ये भी प्यारे बच्चे याद रख लेना दृश्य होती है। कैसी होती है? दृश्य होती है, लेकिन जिसके जैसे और हों। ये मोटी सी परिभाषा है जो आपके दिमाग में रहेगी, जिसके जैसे और हों, ठीक है। और प्यारे बच्चे अगर हम बात करें, इसका बहुवचन बन सकता है। भाई राम का थोड़ी बना सकते हो, कभी रामो कर दोगे क्या, आगरो कर दोगे क्या, आगरो बबीताओं कर दोगे क्या? नहीं कर पाओगे। अच्छा, अब ध्यान से आएंगे प्यारे बच्चे, मैंने बोला जातिवाचक दृश्य होती है, हाँ जी दिखेगी, जिसके जैसे और हो। तो किसके जैसे और होते हैं जरा बताना। तो आप कहेंगे भैया जी मैं अगर बात करूं पेड़, पेड़ के जैसे और पेड़ होते हैं या नहीं होते, बोलो एक बार। मैं आपसे बोलूं आम के जैसे और आम होते हैं या नहीं, गाय के जैसी और गाय होती हैं या नहीं होती, बोलो। गुलाब के जैसे और गुलाब होते हैं या नहीं होते, कुर्सी के जैसी और कुर्सी होती है या नहीं होती। अगर मैं बात करूं लड़के, तो लड़के का मतलब क्या हो गया? बहुवचन। बोलो बात को। तो ये दिखती हैं चीजें या नहीं दिखती? हाँ जी, जिसके जैसे और हों। देखो आगरा के जैसा कोई और नहीं हो सकता, दिल्ली आगरा के जैसी नहीं है। तो समझे बात को, कुर्सियां बहुवचन बन जाएगा, इनका बहुवचन नहीं बनेगा। पूरी दुनिया की मैं आपसे देखो दस चीजें पूछूंगा और आप एक सेकंड लगाओगे बताने में, तीन लाइन सिर्फ याद रख लेना और करोड़ों नाम आपको याद हो सकते हैं। करोड़ों तो एक मतलब मजाक है। देखेंगे ध्यान से, तो अगर हम बात करें प्यारे बच्चे, तीसरी है भाववाचक। क्या बात करोगे? भाववाचक। ये होती है अदृश्य। तो मैं आपसे पूछूं कौन सी संज्ञा है जो अदृश्य होती है? क्या होती है? अदृश्य होती है। और एक मेरी परिभाषा है जिसे प्लेट में ना परोस सकें। क्या बोलोगे? जिसे प्लेट में ना परोस सकें, मतलब जो प्लेट में नहीं रखी जा सकती, जिसको आप प्लेट में नहीं रख सकते। समझना भाई कैसे। तो अगर हम बात करें अदृश्य जिसको प्लेट में ना रख सके, जैसे प्यारे बच्चे कोई भाव हो गया किसी का, मैंने बोला बुराई, क्या बोला? बुराई हो गया, ठीक है। और याद रख लेना ये कैसा वचन होता है, ये भी एक वचन होती है। तो बुराई हो गई आपका, हम कह सकते हैं प्यार हो गया, ये एक भाव है, फीलिंग है। क्रोध हो गया, क्रोध, किसी से आपको प्यारे बच्चे मोहब्बत है, क्या है? मोहब्बत है, प्यार है, इश्क है। तो ये सब क्या होते हैं? ये भाव होते हैं। अच्छा, अगर मैं आपसे बोलूं बुराई को प्लेट में रख के ले आओ, ले आओगे क्या? आप कहोगे भैया प्लेट में तो पेड़ भी नहीं रखा जा सकता। रख सकते हैं, प्लेट का साइज बड़ा होना चाहिए। प्लेट अगर बड़ी है तो प्यारे बच्चे बिल्कुल रख सकते हैं। कुर्सी को रख सकते हैं, हाँ जी। गाय को रख सकते हैं, हाँ जी, प्लेट बड़ी होनी चाहिए, ठीक है। अच्छा, अगर हम बात करें भैया बबीता को रख सकते हैं प्लेट में, हाँ जी। आगरा को, हाँ, और बड़ी प्लेट होनी चाहिए। तो प्लेट ऐसा थोड़ी कह रहा हूं मैं घर की प्लेट में, तो किसी भी प्लेट में बुराई, मैं बोलूं प्लेट में बुराई लेके आओ, आप नहीं ला पाएंगे, ठीक है। मैं बोलूं प्लेट में रिश्तेदारों के सामने क्रोध लेकर के आओ, आप नहीं लेकर के आ पाएंगे। समझ रहे हैं मेरी बात को? तो ये कैसी हुई? एक बुराई दिखती है क्या? आप कहेंगे भैया क्रोध तो दिखता है, तो भैया चेहरा दिखता है, क्रोध नहीं दिखता। ईमानदारी दिखती नहीं है, क्रोध मोहब्बत ये दिखते नहीं है, वो चेहरा दिखता है। तो ये जो भाव है क्रोध, तुम्हें पता चलता है क्या क्रोध कैसा होता है? तो उसकी तस्वीर नहीं होती, वो अदृश्य है और ये एक वचन होता है। अगर भैया मैं बात करूं ये कैसे होते हैं, ये भी एक वचन होते हैं। अब मैंने इतनी चीजें आपको सिखाई, अब आपकी जिम्मेदारी है, आप मेरा आंसर करेंगे। एक बार आंसर करना प्यारे बच्चे, मैं आपसे कुछ पूछने जा रहा हूं। वकील शब्द में कौन सी संज्ञा होगी इन तीनों में से? बोलेंगे एक बार। वकील शब्द में कौन सी संज्ञा है? अंगूर शब्द में कौन सी संज्ञा है? मैं आपसे पूछूं प्यारे बच्चे, ताजमहल में कौन सी संज्ञा है? मैं आपसे पूछूं प्यारे बच्चे, मैं आपसे पूछूं सुंदरता में कौन सी संज्ञा है? तो क्या बोलोगे? वही तीन परिभाषाएं। बोलो, ये दुनिया में वकील क्या विशेष होता है?
दुनिया में वकील क्या विशेष होता है? नहीं जी, उसके जैसे और होते हैं, वकील के जैसे तो और वकील होते हैं, तो जातिवाचक। अंगूर के जैसे और अंगूर होते हैं या नहीं होते? भैया जी होते हैं। ताजमहल के जैसे और ताजमहल होते हैं? हाँ भैया, हमने देखा है दुकान पर जो गिफ्ट में नहीं दिया जाता, शीशे में बंद रहता ताजमहल, तो बच्चा वो ताजमहल थोड़ी है, वो ताजमहल की कॉपी है। तो क्या बोलोगे? ताजमहल ये क्या होता है? ये व्यक्तिवाचक हो गया, ये अकेला है दुनिया में, इसके जैसा और कोई नहीं है। जो दुकान में रखा है वो क्या इसके जैसा है? सुंदरता क्या है प्यारे बच्चे? ये भाववाचक हो जाए। तो तीन संज्ञा क्लियर हुई, तो एक बार थम्स अप कर दो प्लीज कि भैया क्लियर हो गई तीनों संज्ञा, तीनों संज्ञा हमें समझ में आ गई। तो भैया आपने तो पांच संज्ञा बताई थी, तो तीन पहले क्लियर हुई, अच्छा अब फिर उन दो को भी क्लियर कर देते हैं आप लोगों के लिए। समूहवाचक जो प्यारे बच्चे किसको गिनने वाली संख्या को दर्शाए, जैसे कक्षा, जो भीड़ वाली है कक्षा, गिरोह, ये क्या है? संगठन, संगठन, संसद, तो इसमें बहुत सारे लोग होते हैं, तो वो क्या होती हैं? समूहवाचक। पदार्थवाचक में क्या आती है जो आप केमिस्ट्री में पढ़ते हो, सारे एलिमेंट्स, चांदी, सोना, लोहा और सारे लिक्विड जो रॉ मटेरियल हैं। जैसे हम बात करें घी हो गया, तेल हो गया प्यारे बच्चे, पानी हो गया, ठीक है, पेट्रोल हो गया, डीजल हो गया, ये सब क्या है? ये सब पदार्थवाचक हैं। एक बच्चा कह रहा है सर जी सुंदरता तो दिखती है। बेटा नहीं दिखती सुंदरता, चेहरा दिखता है। मैं आपसे बोलूं सुंदरता मेरे इस प्लेट में रख के मुझे दिखा दो थोड़ी सुंदरता, आधी किलो सुंदरता ले आओ, क्या ला पाओगे आप? नहीं, आपको चेहरा दिखता है। ऐसे तो आप कहोगे भैया हमें गुस्से में आदमी दिखता है, हैं? तो गुस्से में आदमी दिख रहा है आपको, गुस्सा नहीं दिख रहा। गुस्सा कैसा होता है बताओ? मैं आपसे बोलूं मुझे गुस्से का फोटो बना के दिखाओ, फोटो फ्रेम में गुस्सा दिखाओ, फोटो फ्रेम में मुझको दिखाओ सुंदरता कैसी होती है, तो आप कहोगे हाँ भैया आप ठीक कह रहे हो, इसका तो फोटो ही नहीं बन सकता अलग से। तो फोटो नहीं बन सकता मतलब इसकी कोई फोटो नहीं होती, तभी तो फोटो नहीं बनता इसका। तो यानी कि ये अदृश्य है, इसको देखा ही नहीं जाता। बोले आप स्वयं हाँ कि ना? इतनी बात समझ में आई? इतनी बात प्यारे बच्चे समझ में आई? तो ये हमारा संज्ञा में ये पांच संज्ञाएं होती हैं। अच्छा अब सुनो ध्यान से, एक आता है प्यारे बच्चे आपका भाववाचक जो संज्ञा है, ये वाली संज्ञा जो मैंने आपको तीसरी बताई थी, भाववाचक संज्ञा का निर्माण। इससे प्यारे बच्चे आपको किसी भी दिन क्वेश्चन मिल सकता है। भाववाचक संज्ञा का निर्माण याद कर लेना, भाववाचक संज्ञा का निर्माण पांच तरीके से होता है। कितने तरीके से?
हर बच्चा बच्चा बोलेगा पांच तरीके हैं भाववाचक संज्ञा को बनाने के। अच्छा भैया, कौन कौन से तरीके हैं? तो नंबर एक तो प्यारे बच्चे विशेषण से। किससे बनती है? विशेषण से बनती है ये, विशेषण से। अब आप कहेंगे भैया हम तो विशेषण ही नहीं जानते, विशेषण क्या होता। एक मिनट में सीख जाओगे। कैसा है जी? देखो मैं एक बात बोलूं, राम अच्छा है। राम कैसा है भैया? राम अच्छा है। तो हम क्या बता रहे हैं राम की? बोलो, हम क्या बता रहे हैं? राम। राम है प्यारे बच्चे कौन? विशेष्य। जिसकी बात होती है वो तो होता है विशेष्य। भाई अभी जाना आपने, ये संज्ञा है राम, तो बोलना कैसी संज्ञा है? व्यक्तिवाचक की जातिवाचक? व्यक्तिवाचक की लाल क्या बोलोगे, या आपका जातिवाचक? आप कहेंगे भैया ये जातिवाचक संज्ञा है। संज्ञा और सर्वनाम को ही हम विशेष्य कहते हैं। विशेष्य की जो तारीफ बताए, राम कैसा है, कैसा का जो जवाब देता है ना, कैसा का, तो वो होता है प्यारे बच्चे विशेषण। यानी अच्छा क्या है? विशेषण है। अच्छा क्या है? विशेषण है। बबीता बहुत बुरी है, क्या बोलेंगे? बबीता बहुत बुरी है। तो बताओ इसमें विशेषण, जब जानू मैं तो जब तुम मुझे बता दो, मैं बोल दूं बबीता गोरी है, ऐसे मैंने बोल दिया। या मैं बोल दूं आपसे कि क्या बोलेंगे, सुनीता ईमानदार है, सुनीता ईमानदार है। तो प्यारे बच्चे हम क्या बता रहे हैं? विशेषता बता रहे हैं। तो विशेषण क्या होता है? जो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताता है। ठीक है, तो क्या बोलोगे आप? कहेंगे बबीता कैसी है? गोरी है। सुनीता कैसी है? ईमानदार है। तो विशेषण आया समझ में? थम्स अप करके बताओ। आप कहेंगे भैया जी क्या बोलेंगे, एक बच्चा अपवाद नहीं पढ़ने आप लोगों को किसी भी चीज का, कामधेनु गाय, ऐसी जटिल बातें करोगे, कामधेनु गाय ऋषि जमदग्नि की अकेली गाय थी, ऐसे बात करोगे वो तो व्यक्तिवाचक हो गई, उसके जैसा दुनिया में कोई नहीं है। ठीक है, तो वो तो अपवाद है। आगे आएगी विशेषण। विशेषण से बनेगी भाववाचक संज्ञा। जैसे विशेषण है अच्छा, मुझे बताओ अच्छा, और एक है विशेषण बुरा, तो इससे मुझे बताओ भाववाचक संज्ञा बनाकर तुम्हें बनानी है भाई। ईमानदार से बना दो भाई, भाववाचक संज्ञा क्या बन जाएगी? ईमानदार तो विशेषण हो गया ना, तो क्या बोलोगे? अच्छा का भैया जी अच्छाई बन जाएगा। अच्छाई क्या है? भाववाचक संज्ञा है।
बुरा का क्या बन जाएगा? बुराई बन जाएगा। ईमानदार का प्यारे बच्चे क्या बन जाएगा? ईमानदारी बन जाएगा। क्या बन जाएगा? ईमानदारी बन जाएगा। ठीक है, तो एक तो विशेषण से भाववाचक संज्ञा बनती है, एक बनती है प्यारे बच्चे सर्वनाम से। अब तुम कहोगे भैया हम तो सर्वनाम भी नहीं जानते, तो सर्वनाम भी बता देते हैं क्या होता है। तो वे शब्द जो संज्ञा की जगह इस्तेमाल होते हैं, जैसे मैंने बोला यहां पर देखो ध्यान से, सुनीता ईमानदार है भाई, तो ये सुनीता क्या है? बोलना संज्ञा है या नहीं है? यस और नो। आप कहेंगे हाँ भैया जी ये तो व्यक्तिवाचक संज्ञा है। तो मैं बोल दूं सुनीता की जगह वह, बोल सकता हूं नहीं, वह ईमानदार है। तो ये वह शब्द मैंने किसकी जगह इस्तेमाल किया है? आप कहेंगे भैया आपने ये सुनीता की जगह इस्तेमाल कर लिया है जी, बोलो। तो मैंने क्या बोला, संज्ञा की जगह जो इस्तेमाल हो जाता है वो सर्वनाम होता है, वो सर्वनाम होता है। सर्वनाम मैं आपको चैप्टर ही पढ़ाऊंगा, मैं तुम ये सब होते हैं। तो सर्वनाम में एक शब्द आता है, बार बार पूछा जाता है, मम शब्द, और मम से भाववाचक संज्ञा बनती है ममता। जातिवाचक संज्ञा अभी बताई थी मैंने आपको। तीसरा तरीका है जातिवाचक से बनाने का। इससे जातिवाचक प्यारे बच्चे संज्ञा से आप बना सकते हैं। जैसे लड़का एक जातिवाचक संज्ञा है, लड़का की भाववाचक संज्ञा बताएं। नेता शब्द जो है ये जातिवाचक है। भाई लड़के के जैसे और लड़के होते हैं या नहीं? हाँ जी, ये जातिवाचक है। भैया यही तो मैंने आपको बताया था, जिसके जैसे और हों वो जातिवाचक है। तो लड़के की भाववाचक सोचो क्या बन जाएगी। जैसे मैं बोल दूं बच्चा, बच्चा भी तो बच्चे के जैसे भी तो और बच्चे होते हैं। हाँ जी होते हैं। बहुत बढ़िया, सारे बच्चों का बहुत जबरदस्त आंसर आता हुआ। लड़के की बन जाएगी जी लड़कपन, बच्चा की क्या बन जाएगी? बचपन। ये भाववाचक संज्ञा है, बचपन एक भाव है। नेतृत्व, नेता की नेतृत्व एक भाव है। और ऐसी तो सोचनी है छोटी छोटी चीजें आपको। जब यहां सोच पा रहे हो तो पेपर में क्यों नहीं सोच पाओगे भाई, बिल्कुल सोच पाओगे। ठीक है। चौथा आपका प्यारे बच्चे क्रिया से। अब ये मत कह देना भैया हम तो क्रिया भी नहीं जानते। कोई भी जो काम है ना उसको करना क्रिया कहलाता है। जाना, खाना, नहाना, लेटना, सो जाना, ये सब क्या है? क्रिया है। जैसे क्रिया होती है आपका उड़ान। उड़ान से बताओ प्यारे बच्चे भाववाचक संज्ञा क्या हो जाएगी? चढ़ना, ये भी तो सॉरी मैं तो उल्टा आपको बता रहा हूं, क्रिया तो उड़ना होगी ना, उड़ना, उड़ना से बताओ। जैसे मैं आपसे पूछ सकता हूं चढ़ना से बताओ, चढ़ना से क्या हो जाएगा? मैं आपसे कह दूं पढ़ना एक क्रिया है, बोलो भाई भाववाचक संज्ञा क्या हो जाएगी? तो उड़ना जिनमें ना लगा हो वो तो क्रिया, क्रिया, क्रिया। देखो क्रिया भी आपको समझा दूं जरा, जो बच्चा नया होता है ना उसको थोड़ी दिक्कत होती है, शर्म मत करा करो ऐसे। हंस ना, देखो क्रिया कैसे बनती है। एक होती है मूल धातु हंस, और इसमें ना जोड़ दो तो क्या बन जाता है? हंसना। रोना, रोना में मूल धातु क्या होगी बोलना जरा, आप कहेंगे रो धन ना। तो प्यारे बच्चे ये मूल धातु है। मूल धातु में जब हम ना जोड़ते हैं तब हमारी क्या बनती है? क्रिया बनती है। तो है क्रिया, उड़ना की बनेगी भाव उड़ान, उड़ान को पेश नहीं कर सकते जी। चढ़ाई, इसको पेश नहीं कर सकते जी। पढ़ाई, प्लेट में पेश नहीं हो पाए जी। ये क्या है? ऐसा शब्द बनाना प्यारे बच्चे जो अदृश्य हो। आप कहेंगे भैया चढ़ाई तो दिखती है, बेटा चढ़ाई नहीं दिख रही, पढ़ा आपको क्या दिख रही है? पहाड़ी दिख रही है। आप कहेंगे भैया दीवार, ऊंचाई दीवार की दिखती है, नहीं बच्चा दीवार दिखती है, ऊंचाई तो एक भाव है। नहीं कोई भी आपका अपवाद नहीं आएगा, प्रॉमिस, ठीक है, कहीं नहीं आता आपका। इतनी बात समझे प्यारे बच्चे। अब आती है बात आपकी, पांचवा होता है अव्यय। ये आज क्वेश्चन इससे पूछा गया, अव्यय आपको आज पूरे चैप्टर में ही समझाऊंगा। शीघ्र, शीघ्र की भाववाचक संज्ञा मुझे बता दो, और हा हा, हा हा की भाववाचक संज्ञा क्या होती है? तो शीघ्र की तो होती है शीघ्रता, और हा हा की होती है हाहाकार। क्या होती है? हाहाकार। अव्यय क्या होता भैया, थोड़ा सा तो बताओ बच्चा, ये चैप्टर है, इसको अभी समझेंगे। पहले मैं आपको बेसिक चीजें समझा दूं, संज्ञा क्या, सर्वनाम क्या, तब आपको अव्यय समझ में आएगा। थोड़ी सी परिभाषा बोल दूं, जो लिंग वचन काल कारक के आधार पर परिवर्तित ना हो सके। जैसे लड़का का हम लड़की बना सकते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें मोटा का हम मोटी बना सकते हैं, इसका हम इसे बना सकते हैं, ठीक है। तो संज्ञा भी बदल जाती है, सर्वनाम भी। क्रिया, जाना का हम जाने बना सकते हैं, जाता बना सकते हैं, जाति बना सकते हैं, लेकिन ये शब्द नहीं बदल सकता। शीघ्र को बदल के देखो जरा, क्या शीघ्र को आप किसी भी तरह से बदल पाओगे? शीघ्रो, शीघ्री, शीघ्रे, बदलना जरा। आप कहोगे नहीं भैया ये तो सच में बदला नहीं जा रहा किसी तरीके से। संज्ञा बदल जाती है, सर्वनाम बदल जाता है, क्रिया बदल जाती है, विशेषण बदल जाता है, लेकिन प्यारे बच्चे अव्यय कभी बदलता नहीं है।
क्या बोलोगे? अव्यय कभी बदलेगा? ध्यान से, तो ये क्या है? अव्यय। ये एकदम से नई चीज आएगी, पूरे चैप्टर में आपको ये समझाऊंगा मैं। तो ये क्या हो गया हमारा? संज्ञा हो गया। ठीक है जी, ये क्या हो गया? संज्ञा। अब संज्ञा का टेस्ट ले लूं तुम्हारा एक छोटा सा, क्या आप सीखे हुए पता तो चले। तो भाई टेस्ट है तुम्हारा ये रहा, समझना ध्यान से। मैं आपसे पूछूंगा प्यारे बच्चे क्वेश्चन नंबर एक, तीन क्वेश्चन पूछूंगा, तीनों बनने चाहिए। ठीक है, मैं आपसे पूछूं बचपन शब्द में कौन सी संज्ञा है? बचपन में संज्ञा कौन सी है? बोलेंगे एक बार, चारों ऑप्शन आप माने। क्वेश्चन नंबर दो मैंने आपसे पूछा प्यारे बच्चे, दो में हम कुछ भी पूछ सकते हैं आपका। जैसे मैं आपसे पूछूं मोटा शब्द है, ये विशेषण हो गया, वह लड़का मोटा है, मोटा की भाववाचक संज्ञा क्या होगी? देखते हैं आप लोग लॉजिक लगा पाते हैं या नहीं। मोटा की भाववाचक संज्ञा क्या होगी? क्वेश्चन नंबर तीन मैंने आपसे पूछा प्यारे बच्चे, क्या मैं आपसे इससे पूछ सकता हूं? मैं इसमें आपका शब्द ले सकता हूं प्यारे बच्चे। मेज जो शब्द है, मेज में संज्ञा कौन सी होगी? एकदम से कॉमन चीजें, क्योंकि संज्ञा से क्वेश्चन नहीं पूछा गया पहली बात तो अभी तक, लेकिन पूछा जा सकता है। तो आप क्या कहेंगे भैया? तो हमको ये सीखने के लिए बचपन में क्या होगा? भाववाचक हो गई। मोटा में भाववाचक संज्ञा क्या हो जाएगी? मोटा की मोटापा हो जाएगी। अरे जान पा रहे हो या नहीं? थोड़ा बहुत बताओ तो सही भैया, भेजे में आया, मोटे दिमाग में थोड़ा बहुत कुछ आया या नहीं आया? बोलो भाई। मेज के जैसी और होती है, मेज क्या अकेली है दुनिया में? मेज क्या दिखती नहीं है? दिखती है, इसके जैसी और भी होती हैं, इसका बहुवचन भी बनेगा, जातिवाचक हो। अच्छा, आगे चलेंगे भाई, आगे चलना और आगे समझना। जैसे आज आ जाओ कि आज कौन से क्वेश्चन पूछे गए, तो संज्ञा से तो नहीं पूछा गया, लेकिन सर्वनाम से बताऊंगा कौन से क्वेश्चन, सर्वनाम से किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो देखो सर्वनाम क्या है, अगर हम इसकी परिभाषा की बात करें प्यारे बच्चे, इसकी परिभाषा की हम बात करते हैं तो वे शब्द जो संज्ञा के स्थान पर इस्तेमाल हों, यानी दरअसल में अगर कठिन परिभाषा की तरफ बात करें तो ये संज्ञा की पुनरावृत्ति रोकते हैं। अब तुमसे क्या परिभाषा पूछी जा रही है? नहीं, तो वे शब्द जो संज्ञा के क्या बोलेंगे, संज्ञा के स्थान पर प्रयोग हो, संज्ञा के स्थान पर प्रयोग हो, उनको आप क्या कहेंगे? आप कहेंगे भैया वो है आपका क्या? सर्वनाम। जैसे अभी बताया था सुनीता ईमानदार है, तो बोलो सुनीता की जगह क्या लगा सकते हैं आप? वह ईमानदार है, वह ईमानदार है। अच्छा जी, तो भैया पहली बात तो मैं आपको बता दूं सर्वनाम के भेद कितने होते हैं जिनसे क्वेश्चन आज पूछे गए। सर्वनाम के भेद होते हैं प्यारे बच्चे छह, और सर्वनाम शब्दों की संख्या कितनी होती है? क्या बोलेंगे? सर्वनाम शब्दों की संख्या कितनी होती है? तो सर्वनाम शब्द तो होते हैं ग्यारह, यानी वर्ड्स तो ये ग्यारह हैं, और उनके जो भेद हैं, टाइप है वो छह। कौन से हैं भैया जरा बताओगे? हाँ क्यों नहीं बताएंगे, बिल्कुल बताएंगे। पहले सर्वनाम शब्द जान लो, भेद अपने आप जान जाओगे। ग्यारह कौन कौन से हैं? एक तो मैं, मैं, एक तू, क्या बोलोगे? मैं और एक तू। यह, वह, चाट जाना इन शब्दों को बता रहा हूं। जो और सो, तो मत जाना। कौन, कौन और क्या, कौन और क्या, ठीक है। तो फिर आता है आपका कोई और कुछ, कोई और कुछ, और एक है आप। कौन सा? आप। तो कितने हो गए ये? मैं, तू, यह, वह, जो, सो, जो सो, कौन, क्या, कोई, कुछ और आप। कितने हो गए जी? ग्यारह हो गए। अब आ जाओ सर्वनाम के भेद कितने बताए थे? छह बताए हैं ना, तो छह भेद हो गए बच्चे। अच्छा जी देखो, मैं और तू होते हैं पुरुषवाचक। क्या होते हैं? पुरुषवाचक। यह वह होते हैं निश्चयवाचक। ये हमेशा कैसे होंगे? निश्चयवाचक। जो सो क्या होते हैं? संबंध जोड़ते हैं। अभी बताऊंगा कैसे जोड़ेंगे। क्या बोलोगे? संबंधवाचक। क्या होते हैं? संबंधवाचक होते हैं। कौन क्या, ये है प्यारे बच्चे आपका प्रश्नवाचक। क्या है? प्रश्नवाचक। कोई कुछ, ये क्या है? अनिश्चयवाचक। भैया ये तो बड़ा कठिन सा नाम है, अभी देखना कितना आसान लगेगा ये अनिश्चयवाचक। और आप में है निजवाचक। क्या है? निजवाचक। अभी समझना भाई बड़े ध्यान से, बड़े गौर से।
सुने गौर से दुनिया वालों, चाहे जितना जोर लगा लो, सबसे आगे रहेंगे हिंदुस्तानी। अच्छा जी भैया, यह है वह सबसे पहले समझो सबसे आसान संबंधवाचक। संबंधवाचक होता है जो प्यारे बच्चे दो वाक्यों का संबंध जोड़ता है। संबंध, जो सोएगा वो खोएगा। जैसे मैं बोल दूं जिसकी लाठी उसकी भैंस, समझना, जिसकी लाठी उसकी क्या है, उसकी है भैंस, उसकी क्या है, भैंस। तो जिसकी और उसकी जुड़ रहा है संबंध दो उपवाक्यों का या नहीं? जैसा करोगे वैसा भरोगे, जैसा करोगे, जैसा करोगे वैसा भरोगे। क्या हो गया? वैसा भरोगे। तो जैसा और वैसा जुड़ रहा है संबंध या नहीं? एक एक तुम बनाओ, कोशिश करो बनाने की, तब बन पाएगा। बोलो भाई, भैया बन पा रहा है। अच्छा, प्रश्नवाचक में मैं बोल दूं कौन और क्या, भाई क्या खाओगे, आज आया प्रश्न, आज आया प्रश्न क्या आपसे पूछ लेगा, क्या खाओगे में क्या को रेखांकित करके ये पूछ रहा कौन सा सर्वनाम, कर दोगे या नहीं कर दोगे? आप कहोगे भैया खचेड़ के मारेंगे, खचेड़ के। कौन दरवाजे पर कौन आया है, दरवाजे पर कौन आया है? आए दूल्हे राजा गोरी खोल दरवाजा। दरवाजे पर कौन आया है, रेखांकित करके पूछ रहा है। आज ही पूछा गया प्रश्नवाचक। तुम बोलोगे भैया हम हैं। कोई और कुछ, भाई कौन, प्रश्न ही तो है ये, क्या खाओगे ये प्रश्न है। कोई आया है, कोई आया है, कौन है जिसने दिल पर दस्तक दी? कौन, प्रश्न पूछ रहे हैं। क्या बोलोगे? कोई आया है, तो बताना कौन आया, पता क्या कौन आया? भाई गेट खोल के देखो, ऐसा खुंदी बजी, उसने पूछा कौन है, पता नहीं बाहर, पता नहीं, वो तो सोच रही है, उसकी बच्ची कह रही है मम्मी जी फूफा जी आए हैं, लेकिन गेट खोलने में पता चला बाहर तो डॉगी जी खड़े हैं गेट पर। तो पता थोड़ी चलता प्यारे बच्चे, बताओ तो क्या बोलोगे? कोई क्या हो गया, अनिश्चयवाचक, अनिश्चित, अब पता नहीं है कौन है। ठीक है, वह कुछ लाया है, पूछ ले वह कुछ लाया है।
कुछ लाया है, क्या लाया बताना जरा। तुम सोच रहे हो संतरा है, है और निकले अमरूद, तो ऐसे बंद पैकिंग में अंदाजा ही तो लगाओगे। वह कुछ लाया है गिफ्ट में, और गिफ्ट में तुम सोच रहे हो कोई बढ़िया सा गिफ्ट होगा, उसने अंदर घूसा लगा रखा था वो वाला जो खुलते ही ऐसे नाक पे लगता है। <laughs> तो क्या बोलोगे? वह कुछ लाया है। तो बात समझे? तो पक्का जब ना हो तो अनिश्चयवाचक। तो कोई और कुछ कभी भी दिखे और यहां पूछ ले ऐसा वाक्य, तो बोलोगे ना कुछ क्या है यार, कुछ भाई नाम तो बता ही नहीं राजी। आप निजवाचक होता है, वह खुद स्कूटी चलाएगी। क्या बोलोगे? वह खुद स्कूटी चलाएगी। यानी जब काम खुद किया जाए, खुद किया जाए, मैं स्वयं ठंड में पोछा लगाऊंगा, ऐसे बोल दूं, मैं स्वयं ठंड में पोछा लगाऊंगा, मैं स्वयं ठंड में पोछा लगाऊंगा। ठीक है, मैं अपना सिलेक्शन खुद के दम पर लूंगा। क्या बोले? मैं अपना सिलेक्शन खुद के दम पर लूंगा। तो जब खुद की बात आ जाए, खुद की, तो क्या बोलोगे? निजवाचक हो जाता है। खुद की बात पर प्यारे बच्चे क्या हो जाता है आपका? बोलेंगे भैया जी, तब हो जाता है हमारा क्या? जब खुद की बात आएगी तो निज हो जाता है। निश्चयवाचक, यह मेरी पुस्तक है, यह मेरी पुस्तक है। ध्यान से देखना इस वाक्य को, विशेषण में फिर से पूछूंगा तुमसे। यह मेरी पुस्तक है, वह तेरी पुस्तक है। तो यह और वह किसमें आएंगे प्यारे बच्चे? वह तेरी पुस्तक है। जब कॉमन क्वेश्चन पूछता है तो प्यारे बच्चे यहीं से क्वेश्चन पूछ लेता है, सीधे सीधे अंडरलाइन कर देगा और पूछ लेगा बताओ कौन सा सर्वनाम है। चार ऑप्शन दे देगा और आपसे पूछेगा। मैं और तू ये पुरुषवाचक होते, ठीक है। मैं और तू क्या है? ये पुरुषवाचक हैं। ये सर्वनाम आप छाट सकते हो या नहीं छाट सकते? एक बार बताओ यस और नो। तो आप कहोगे भैया पुरुषवाचक है, निश्चयवाचक है, संबंधवाचक है आपका, ठीक है जी, प्रश्नवाचक है, अनिश्चयवाचक है और निजवाचक है। तो ये छह होते हैं। छांट लोगे आराम से, कोई दिक्कत तो नहीं है। आप कहोगे हाँ भैया छांट लेंगे, मैं तो नहीं मान रहा तुम्हारी बात, मैं तो तुमसे क्वेश्चन पूछूंगा और जब जवाब दे दोगे ना तब जानूंगा, और तब होगा हमारा चैप्टर नंबर दो कंप्लीट। ठीक है, ध्यान से सुनना। वह वह ठीक है, वह अलमारी नहीं, ऐसा नहीं बोल सकते, फिर तो विशेषण बन जाए, वो विशेषण में समझाऊंगा। वह मेरी अलमारी है, वह मेरी अलमारी है। इसमें पूछ रहा हूं वह कौन सी संज्ञा है, सॉरी संज्ञा कह रहा हूं, वह कौन सा सर्वनाम है। ठीक है, दिल में, दिल में किसी ने दस्तक दी है, तो ये दिल में किसी ने, अब आप कहोगे भैया ये तो मैंने पढ़ा ही नहीं है, अरे तो आइडिया तो लगाओ भाई, जब ही तो बताओगे। दिल में किसी ने दस्तक दी, भैया ये तो सर्वनाम हमने कहीं पढ़ा ही नहीं, तो बच्चा सर्वनाम का रूप बदल के भी देता है, यह का ये कर देगा, वह का आपका कर सकता है वो कर देगा, बना करके रूप तो बदल सकता है ना। जैसे जो और सो से जिसका उसका बनता है, तो किसी, तो आप कहोगे भैया किसी ने दस्तक दी दिल में, तो कुत्ता थोड़ी दस्तक देगा भाई दिल पर, कोई इंसान ही तो होगा, लेकिन कौन है पता नहीं है जी, पता नहीं है तो क्या है, अनिश्चयवाचक है ना। बात तो ये है, क्या है, अनिश्चयवाचक है, समझे। वह ये निश्चयवाचक है, ये क्या हो गया, ये निश्चयवाचक हो गया। अच्छा, क्वेश्चन नंबर तीन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन समझना, क्या बोलेंगे, स्कूल में, स्कूल में, स्कूल में कौन आया है, स्कूल में कौन आया है, बोलेंगे भैया कौन सा हो जाएगा इसमें। क्वेश्चन नंबर चार, मैं, मैं स्वयं, क्या बोले, मैं स्वयं बाजार जाऊंगी, चली जाओ, मैं स्वयं बाजार जाऊंगी। तो बोले भैया तो स्कूल में कौन आया है, प्रश्न पूछता कि नहीं पूछता? बिल्कुल भैया जी। मैं स्वयं निजवाचक है कि नहीं है? बोलो निजवाचक है या नहीं है? बोलो भैया। आओ भाई देखना ध्यान से। क्वेश्चन नंबर पांच, जैसी करनी वैसी भरनी, जैसी करनी वैसी भरनी, इसमें कौन सा होगा सर्वनाम बताना जरा। जैसी करनी वैसी भरनी, तो संबंध जोड़ दिया जैसा वैसा, तो आप कहोगे भैया जी संबंधवाचक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? संबंधवाचक हो जाएगा। कर दोगे भैया या नहीं कर दोगे? चले आगे, थम्स अप तो कर दो। बोलो भैया दोनों चैप्टर में से ये जो बेसिक चीजें ये पूछ रहा है इनको घोट घोट के मारेंगे, घोट घोट के। कैसे मारेंगे? घोट घोट के, ठीक है।
चलो भाई, तीसरा चैप्टर हमारा आता है भैया क्रिया का, जिससे सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए आज। क्रिया, क्रिया की बात करते हैं प्यारे बच्चे। क्रिया क्या है? किसी कार्य का होना और जिसमें ना जुड़ा हुआ वो क्या है? क्रिया। तो एक तो होती है मूल धातु। मूल धातु में जब ना प्रत्यय जुड़ा हुआ हो, मूल धातु में क्या जुड़ा हुआ हो? ना जुड़ा हुआ हो, ना एक प्रत्यय हो। प्रत्यय मतलब जो बाद में जुड़ता है शब्द के चतुराई में, जैसे आई जुड़ा हुआ है। तो मूल धातु की अगर प्यारे बच्चे मैं आपसे बात करूं तो आप कहोगे भैया जी, कोई भी बोलो, तुम बोलो अब, है तुम बोलोगे मूल धातु भाग और ना हो गया, भागना, ठीक है, तो क्या बन जाएगा? भागना बन जाएगा या नहीं बन जाएगा? आप कहेंगे हाँ जी भैया जी बिल्कुल बनेगा। बोलो भाई, ऐसे तुम और बताओ मुझे, जैसे मैं आपसे कहूं कि हस एक मूल धातु है या नहीं है, इसमें प्यारे बच्चे आप ना जोड़ दो तो क्या बनेगा, मुझे ये बता दो भाई। इससे भी साधारण कोई चीज हो सकती है बेटा? सिर्फ ना नहीं जुड़ता, इसमें आपका आना भी जुड़ता है, आना, ठीक है, और इसमें प्यारे बच्चे आपका वाना भी जुड़ता है। क्या जुड़ता है? वाना भी जोड़ सकते हैं। किसमें जी? मूल धातु में। मूल धातु तो बोले तो हस में अगर मैं ना जोड़ दूं, और भैया जी हस में मैं अगर आपसे मूल धातु में क्या बोलेंगे, मूल धातु में प्यारे बच्चे आपसे आना जोड़ दूं, और हस मूल धातु में मैं आपसे क्या जोड़ दूं, वाना जोड़ दूं, तो क्या बनेगा? तो आप कहेंगे भैया हस में ना जोड़ा तो हंसना बना, ठीक है, हसाना बनेगा। क्या बनेगा? हसाना बन जाएगा। और प्यारे बच्चे आपका हसवाना बन जाएगा। बनेगा कि नहीं बनेगा? बन जाएगा भैया, कोई दिक्कत नहीं। ये क्या है? तो ध्यान से समझना बच्चू कि जब ना जुड़े तो बनता है क्या बोलोगे? क्रिया। क्या बनता है आपसे? क्रिया। क्या बोलोगे? क्रिया बनता है। और ये क्या बनता है आपका प्यारे बच्चे? प्रथम क्या बनता है? प्रथम प्रेरणार्थक बनता है, प्रथम प्रेरणार्थक बनता है। आना जुड़ने से क्या बनेगा? प्रथम प्रेरणार्थक।
और प्यारे बच्चे क्या बोलोगे, आपका जैसे ही वाना जुड़ता है तो द्वितीय प्रेरणार्थक बन जाता है। क्या बन जाता है? द्वितीय प्रेरणार्थक बन जाता। कोई दिक्कत है क्या भाई इस बात में? ऐसा थोड़ी मानेंगे। पहले मैं आपसे पूछूंगा कि मुझे बना के दिखाओ तीनों रूप, तब जाके चलेंगे। एक शब्द है मूल धातु जल, जल से बनाओ, जल एक मूल धातु है, इससे क्रिया भी बनाओ, प्रथम प्रेरणार्थक भी बनाओ और इससे द्वितीय प्रेरणार्थक भी बना के दिखाओ मुझे। और अगर बना दोगे तो समझूंगा कि आपके समझ में आ गया प्रथम प्रेरणार्थक, द्वितीय प्रेरणार्थक और तृतीय, क्या बोलोगे, क्रिया। तो जल में क्या जोड़ दूं, ना, तो जलना बन गया। प्रथम प्रेरणार्थक के लिए प्यारे बच्चे क्या जोड़ना है, आना, जलाना बन गया। और द्वितीय प्रेरणार्थक के लिए क्या जोड़ना है आपका, जलवाना हो गया। क्या हो गया, जलवाना हो गया। ठीक है, कोई दिक्कत? बोलेंगे भाई फटाफट से। बहुत बढ़िया जी, एकदम से भैया ठीक है। कोई दिक्कत है इस बात में? अरे first form, second form, third form जानते हो या नहीं जानते, इतनी बात बताओ। गो वेंट गॉन, गो माने जाना, वेंट माने गया, पास्ट का पुरानी फॉर्म है। और क्या बोलेंगे आपका, गॉन, चला गया। बहुत बढ़िया, जानते हैं जी। नहीं जानते तो अब मैं तुम्हें कोई फर्स्ट फॉर्म सेकंड फॉर्म थोड़ी पढ़ाऊंगा, है? <laughs> आगे आओ भाई, इतनी बात समझे। अब आते हैं हम प्यारे बच्चे कर्म के आधार पर। हमको पता होना चाहिए कर्म के आधार पर दो भेद होते हैं। किस पर? कर्म के आधार पर क्रिया के दो भेद होते हैं प्यारे बच्चे। एक तो होती है सकर्मक, कौन सी क्रिया? सकर्मक होती है। और एक होती है प्यारे बच्चे अकर्मक क्रिया। कौन सी क्रिया? अकर्मक क्रिया होती है। ठीक है, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। तो बताना सकर्मक क्रिया कौन सी होती है? हमें नहीं पता भैया कौन सी होती है, मैं बताऊंगा ना तब तो पता चलेगा। मैं तो ये समझ रहा हूं कि तुम में से बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो अभी सीख रहे इस चैप्टर को पहली बार। तो सकर्मक क्रिया हम बात करें, खाना, क्या बोलेंगे? खाना, ठीक है जी। पीना, क्या बोलेंगे? खाना, पीना, खेलना। जो बच्चे जानते हैं वो भी बताओ भाई। खाना पीना हो गई, खेलना बोल सकते हैं, लिखना बोल सकते हैं। कैसे लिख रहे हो भैया तुम इनको?
तो सकर्मक क्रिया वो होती है, याद रख लेना, जिनका जवाब क्या से मिल जाए। जिनका जवाब किससे मिल जाता है? जिनका प्यारे बच्चे जवाब क्या से मिल जाए। किससे? क्या से मिल जाए। जैसे भाई क्या खा रहे हो, तो जवाब आएगा या नहीं आएगा? कुछ बताओ, क्या खा रहे हो? तुम कहोगे भैया, लड़के तो कहेंगे भैया बादाम खा रहे हैं। लड़की से पूछोगे क्या खा रही हो? मोमोज, चिल्ली पटेटो, क्या बोलेगी? ऐसी बता देगी, चाउमीन बता देगी। तो कुछ तो जवाब आएगा। क्या पी रहे हो? लड़के बोलेंगे दूध। लड़की से पूछोगे तो क्या कहेगी? एकदम से कोल्ड कॉफी, तो आवाज आएगी। क्या खेल रहे हो? क्या खेल रहे हो? लड़कों से पूछोगे क्रिकेट, फुटबॉल। लड़की से आप पूछ लोगे एकदम से कैरम बोर्ड बता देगी। लूडो बहुत खेलती है, लूडो। लिखना, क्या लिख रहे हो? तो आप पूछोगे लड़के से तो लड़का जवाब देगा मैं प्रेम पत्र लिख रहा हूं। लड़की से पूछोगे तो लड़की कहेगी मैं घर का होमवर्क लिख रही हूं। तो यहां पर लड़की मतलब जीत गई है। अंत में जीत होना प्यारे बच्चे बहुत सही रहता है, अंत में जीत हो जानी चाहिए आपकी। अकर्मक क्रिया क्या है? अकर्मक होती है प्यारे बच्चे जिनका जवाब क्या से ना मिले, क्या से ना मिले। अच्छा जी भैया ऐसा होता है तो कुछ बताओ ना, तुम बताओ। जैसे मैं बोल दूं आपसे उड़ना, भाई क्या उड़ रहे हो? जागना, क्या जाग रहे हो? क्या जाग रहे हो बोलो। ये थोड़ी कह दोगे जी नींद जाग रहा हूं, सपने जाग रहा हूं। दौड़ना, क्या दौड़ रहे हो भाई बताना, क्या दौड़ रहे हो? तो ऐसा थोड़ी कह दोगे जी अपने पैर दौड़ रहा हूं। हंसना, क्या हंस रहे हो? दांत हंस रहा हूं जी। नहीं भैया गलत हो जाएगा। क्या बोलोगे? क्या चल रहे हो, क्या चल रहे हो, क्या सो रहे हो? तो प्यारे बच्चे जब क्या से जवाब ना मिले तो आप कहना भैया जी जवाब नहीं मिल रहा है। नहीं यानी कि ए, और से माने सहित यानी हाँ जवाब मिलता है। ठीक है, कोई दिक्कत? अच्छा भाई अब मैं आपसे क्रिया पूछूंगा, ठीक है जी, मैं आपसे एक क्रिया पूछूंगा, एक नहीं दो पूछूंगा, दो। जैसे तुम मुझे बताना प्यारे बच्चे, रोना कैसी क्रिया है, बताना जरा, रोना कैसी क्रिया है, ये मैं आपसे पूछ रहा हूं। और प्यारे बच्चे हम क्या सुन सकते हैं इसमें, बनाना कैसी क्रिया है, बनाना।
तो रोना कैसी क्रिया है? आप कहोगे क्या रो रहे हो? आंसू थोड़ी बता दोगे, अकर्मक है। क्या बना रहे हो? मकान बना रहे हैं, जहाज बना रहे हैं। जवाब मिलेगा सकर्मक होगा जी। क्या हो जाएगी? सकर्मक। तो अकर्मक सकर्मक समझ गए। अकर्मक सकर्मक आपसे परीक्षा में किसी दिन छटवाने लगे तो क्या लगा लोगे जी? क्या लगा ले? ठीक है बच्चा, लगा लोगे या नहीं? देख लेना, कभी पता चले रात में जाग के मेहनत भी कर रहे हो और सही नहीं करके आ रहे हो। पूरा फोकस से पढ़ना। जो कमेंट सेक्शन में लिख रहे हैं ना, भैया जी ये, भैया जी वो, ये कमेंट करते रहेंगे बच्चा। तो तुम अपने आप को फोकस पर रखो जो सेलेक्ट होना चाहते हो। ठीक है, कोई दिक्कत? दावत मिल जाएगी सबको, क्यों दिक्कत ले रहे हो? सिलेक्शन लेके तो आओ एक बार, यहां तक की बात में कोई दिक्कत। तो ये दो तो थी कर्म के आधार पर, एक क्रिया संरचना के आधार पर भी होती है, संरचना और प्रयोग के आधार पर। प्रयोग के आधार पर व्याकरण बड़ी मजबूत होती है। अच्छा, थम्स अप करके बताना कितने बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने मुझसे हिंदी की व्याकरण पहले पढ़ी है? बोलेंगे भाई, बोलो फटाफट से। संरचना और प्रयोग के आधार पर, या सारे ऐसे के ऐसे हो कि जिन्होंने नहीं पढ़ी है? बहुत बढ़िया, नहीं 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 नहीं, बहुत शानदार, बहुत खूब। आज पढ़ रही हूं जी, आज ही पढ़ लो तो आज ही जरूरी है। संरचना के आधार पर ध्यान से सुनते चुनना, एक एक वाक्य बताऊंगा, इससे ज्यादा नहीं। पूर्वकालिक क्रिया, और बाकी तुम अपनी कॉपी में अपना मस्तिष्क प्रयोग करके लिखते चलना। पूर्वकालिक क्रिया मैंने लिख दिया वह, क्या लिख दिया मैंने आपसे? मैंने लिख दिया वह, वह चाय पीकर सो गया, वह चाय पीकर सो गया। अब बताओ इसमें क्रिया कौन कौन सी है? पहले इसमें क्रिया बताओ भाई। जान गए क्रिया किसी काम का होना बताती है क्रिया। बताना क्रिया कौन सी है इसमें? पीना, भाई चाय तो क्रिया नहीं दिख रही किसी को, वह तो क्या है? ये तो सर्वनाम है भैया, अभी जान गए। ये किसी के नाम की जगह ही तो इस्तेमाल हुआ। कोई रमेश चाय पीकर सो गया होगा या दिनेश होगा। ये चाय क्या है? ये कर्म होता है, ऑब्जेक्ट है, ठीक है, सब्जेक्ट है। इसमें क्या बोलोगे आपका? वह। पीना क्या है इसमें? पीना भैया एक क्रिया है, तो सोना भी तो एक क्रिया है इसमें, तो मूल धातु से बन जाएगी सोना या नहीं? तो पीना और सोना, बोलो कौन सी पहले हुई है क्रिया?
पहले कौन सा काम करा उसने? तो वह चाय पीकर सो गया, तो यानी चाय पहले पी और सोया बाद में, तो पीने की क्रिया पहले हो गई, और यानी कि पीने की जो क्रिया है वो पूर्व में हो गई। ठीक है, तो जब दो क्रियाओं में से कोई एक क्रिया पहले हो जाए और वाक्य में दो क्रिया दे तो आप कहेंगे कि भैया जी वो पूर्वकालिक क्रिया होती है। एक वाक्य बनाओ अपनी कॉपी पर, आप कहोगे वह खेल कर पढ़ने लगा, तो खेला पहले है और पढ़ा बाद में है, यानी खेलने की क्रिया पहले हुई है और पढ़ने की क्रिया, पढ़ने की क्रिया कब हुई है प्यारे बच्चे? बाद में हुई है। और इसी को, पीना को हम क्या बोलेंगे? ये पूर्वकालिक क्रिया पद होता है। तो आपसे अंडरलाइन करके पूछ सकता है पेपर में, तो आप कहेंगे ये कौन सी क्रिया है? अगर पीकर को अंडरलाइन अंडरलाइन करके दे रहा है। मैं पढ़कर सो गई, एक बच्चे ने लिखा, बहुत बढ़िया। चलो भाई बेटा, सिलेक्शन की बात है, सिलेक्शन की एक एक प्रश्न महत्वपूर्ण है। एक है प्रेरणार्थक, कौन सी? प्रेरणार्थक, कौन सी क्रिया? प्रेरणार्थक क्रिया। अब यहां से दो समझना, प्रेरणार्थक क्रिया क्या होती है भाई, परिभाषा भी लिख लेना, ये समझ गए ना परिभाषा इसकी, यस लिख के बताओ तब मानूंगा। इसकी परिभाषा समझ गए ना कि पहले दो क्रियाओं में से कोई हो जाए तो उसको भैया जी हम क्या कहते हैं? पूर्वकालिक क्रिया कहते हैं। प्रेरणार्थक होता है, देखना भाई, नौकर ने, नौकर ने मालिक से पानी छिड़कवाया। नौकर ने, भाई हम नौकर से काम कराएंगे, नौकर ने मालिक से पानी छिड़कवाया, छिड़कवाया, तो काम किसी दूसरे से कराया या नहीं कराया? बोलो भाई। मैं बोल दूं, माताजी ने पिताजी से सब्जी मंगाई, माताजी ने पिताजी से, पिताजी से सब्जी मंगाई, तो किसी दूसरे से काम कराया नहीं कराया? अब ये मत कह देना भैया पिताजी तो घर के हैं, पिताजी दूसरे थोड़ी हैं। दूसरे से मतलब है खुद नहीं कर रहे हैं। नौकर ने पानी खुद नहीं छिड़का है, किससे छिड़कवाया? किसी अन्य व्यक्ति, और अन्य व्यक्ति कौन है? मालिक है।
तो क्या बोलेंगे, क्या बोलोगे? बोलो भाई। तो आप कहोगे भैया जी ये हो गए कौन आपका, जब काम दूसरे से कराए तो प्रेरणार्थक। ठीक है। माता जी क्या खुद सब्जी लेके आई हैं? नहीं जी, किसी और से मंगाई है, पिताजी से, खुद नहीं लेके आई, खुद नहीं लेके आई है। तो जब प्यारे बच्चे दूसरे से काम कराए तब क्या होता है? बोलो प्रेरणार्थक। एक एक वाक्य आप सोचो, बड़ा अच्छा, बहुत शानदार आपको लगेगा, एक एक वाक्य सोच लो बस। ठीक है। तीसरा प्यारे बच्चे इसमें जो आप लोगों को पढ़ना है वो है सजातीय क्रिया। बहुत शॉर्ट, बहुत कम चीजें आपको पढ़ाऊंगा जिनसे आप परीक्षा में प्रश्न कर पाओगे। सजातीय क्रिया है क्या? जब एक जैसी जाति की क्रिया आ जाए, उसने बहुत लड़ाइयां लड़ी, उसने बहुत लड़ाइयां, क्या बोलोगे? उसने बहुत लड़ाइयां लड़ी, क्या बोलोगे? बहुत लड़ाइयां लड़ी। इसमें भैया सजातीय कैसे है? देखना भाई ध्यान से कैसे है। तो यहां भी लड़ाई और यहां भी लड़ाई, यानी मूल धातु क्या है? लड़, और यहां भी प्यारे बच्चे मूल धातु यही है। तो जब एक जैसी मूल धातु आ जाए तो क्या हो जाता है प्यारे बच्चे? सजातीय क्रिया हो जाती है। जैसे उसने बहुत चढ़ाइयां चढ़ी, उसने यूपीएसआई में आए थे इस बार बहुत, उसने बहुत चढ़ाइयां चढ़ी, उसने बहुत चढ़ाइयां चढ़ी। एसएससी की इस धोखेबाजी का बदला हम दो घंटे में लेंगे। कितने घंटे में? दो घंटे में लेंगे। तो बोलो इसमें एक जैसी क्रिया कौन सी है प्यारे बच्चे? बोलो भाई इसमें कौन सी है? बोलेंगे भी फटाफट से। बहुत शानदार पंकज यादव सर जी आंख दर्द होने लगी है। प्यारे बच्चे माफी चाहता हूं, आपकी आंख अगर दर्द मेरी वजह से कर रही है तो शायद जितना फोन पर आपकी आंख पर प्रभाव पड़ता है, यहाँ बोर्ड में और ऊपर की तरफ देखोगे ना, ये वाली लाइटिंग लगातार आंख पे पड़ती है, आंख पे। कुछ घंटे यहाँ खड़े हो जाओ तो आंख सूज जाती है। लेकिन ये हम सबके लिए जरूरी है, हमारे लिए भी जरूरी है, आपके लिए भी ये जरूरी है। ठीक है, तो बोल दो जय हिंद जय भारत। सीमा पे इतनी कमजोरी से खड़े होगे क्या भाई? हैं इतना कमजोर आदमी? बोलो भी फटाफट से। सजातीय क्रिया, कोई दिक्कत इस बात में? अच्छा, चौथी लिखो कृदंत क्रिया। कृदंत क्रिया की एक ही पहचान है, एगा और एगी। रट लो, एगा और एगी, एगा एगी। क्या मतलब भैया? वह चलेगा। तो जब कभी एगा या एगी पूछ लेना, या पूछ ले वह चलेगी, एगा या एगी, यह कृदंत होते हैं। पांचवा है सहायक क्रिया, इज एम आर। ये तो बच्चे बच्चे को जानता है, नहीं जानते हो तो सीख जाओगे भाई, कोई बड़ी बात नहीं। सहायक क्रिया क्या होती है? इज एम आर पढ़े कभी या नहीं? बोलो भाई। कहेगो भैया हमने तो नहीं पढ़े, तो वह आता है, ता है ती है तो सबने पढ़े भाई। ये तो जो सेंटेंस भी नहीं जानता ना वो भी जानता है। ता है, ती है, ते है, तो ये क्या है? ये सहायक क्रिया की पहचान है। वह, वह बाजार, क्या बोलोगे? वह बाजार में घूम रहा है। अरे रहा है, रही है, पढ़े हैं या नहीं पढ़े हैं? रहा है, रही है, ये नर्सरी की चीज भी नहीं होंगी क्या? बोलो बोलो भैया जी, बिल्कुल होंगी, क्यों नहीं होंगी? हैं? चलो भाई, ये तुम्हारे लिए है। जो बच्चे हिंदी को जानते हैं ना, वो आज भी बीस में से बीस कर रहे हैं, लेकिन तुम भी उनसे पीछे लाइन में ना हो पाओ, ठीक है? तो दिक्कत सहायक क्रिया होती है। अच्छा, एक होती है प्यारे बच्चे अनुकरणात्मक क्रिया, बड़ी इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछ रहा है रेखांकित करके, आज यही क्वेश्चन पूछे गए हैं। अभी सजातीय क्रिया के भी बताऊंगा। अनुकरणात्मक क्रिया कौन सी होती है? अनुकरणात्मक होती है जिसमें शब्द रिपीट होता है। बोले क्या? फड़ फड़ाना। क्या बोलोगे? फड़ फड़ाना। देखो उसने चढ़ाइयां चढ़ी, वहां तो दो क्रिया थी, अलग अलग थी, चढ़ाइयां अलग शब्द था, चढ़ी अलग शब्द था। देखो अपनी कॉपी में, उसने लड़ाइयां लड़ी, लड़ाइयां अलग शब्द था और प्यारे बच्चे लड़ना एक अलग शब्द था, ठीक है। लेकिन इसमें इकट्ठे लिखा रहता फड़फड़ाना। क्या बोलोगे? फड़फड़ाना। हिन हिनाना, घोड़ा हिन हिना रहा है। आपसे पूछ लेगा हिन हिनाना को रेखांकित करके कि कौन सी क्रिया है, कौन सी क्रिया है। बोलो भाई, एक एक आप भी बनाओ ना भाई। तो क्या बोलोगे? मक्खियां भिन भिना रही हैं, मक्खियां भिन भिना रही हैं। होगा कि नहीं होगा? मिमियाना लिख रहे हैं सनी पांडे जी, बहुत शानदार भाई प्यारे बच्चे, बहुत गजब। तो ये क्या है? ये अनुकरणात्मक क्रिया है। आ रहा है बच्चे, इस कमजोर तुम्हारे बच्चे से, इस सुंदर से भेजे में कुछ आता है कि नहीं आता है, या सब कुछ जाता है?
बोलो भाई फटाफट से, हम सब करके बताओ तो सही, मुझे ये तो पता चले कि ये जो अल्प समय में है इसमें मैं आपको चीजें सिखा भी पा रहा हूं या नहीं सिखा पा रहा हूं। चह चहाना, बहुत शानदार, बच्चे लीक को पकड़ते हुए, बहुत शानदार भाई, बहुत खिलखिलाना, खिलखिल दो बार आ गया, बहुत खूब भाई। नहीं मियाऊ मियाऊ नहीं होएगा। <laughs> मियाऊ मियाऊ कोई क्रिया थोड़ी है यार, इसको ना तो बनाओ। <laughs> मियाऊ मियाऊ दो अलग शब्द है। अब तुम भौं भौं बताने लग जाओ तो भैया ऐसे थोड़ी बनेगा, क्रिया तो बनाओ यार ना करके। लह लहाना, चह चहाना एकदम से सही है। <laughs> गुनगुनाना एकदम से सही है। <laughs> आओ भैया एक और बात करते हैं। अब आते हैं आज के एसएससी जीडी के क्वेश्चन पर प्यारे बच्चे, वो है आपका संयुक्त क्रिया। क्या बोलोगे? संयुक्त क्रिया। और संयुक्त क्रिया की हम बात करें तो प्यारे बच्चे संयुक्त क्रिया के हम लोगों को भेद पढ़ने होते हैं, तो हम लोगों का फोकस रहेगा इसके भेद पढ़ने पर। जब दो क्रियाएं संयुक्त हो जाए, ठीक है, वह वह ऐसे बात करें हम प्यारे बच्चे, वह जाने लगा, तो जाना और लगना दो क्रियाएं हो गई, लेकिन इसके भेद बड़े इंपॉर्टेंट हैं जो आज पूछे गए। देखना क्वेश्चन कैसे पूछा गया। वह, ध्यान से देखना प्यारे बच्चे, वह नाचने लगा, आपसे पूछ लिया कौन सा क्रिया का भेद है। भैया हमको कैसे पता, नहीं जानते, सच में नहीं पता चल रहा। तो बोलो वह नाचने लगा, क्या अभी उसने कार्य को शुरू किया या नहीं किया? तो प्यारे बच्चे ये क्या है? ये हमारा आरंभ बोधक क्रिया होती है, आरंभ बोधक संयुक्त क्रिया होती है, यानी उसने शुरू किया है। अब आप मुझे बताओ एक बार, बोलो प्यारे बच्चे कि कार्य को शुरू करने वाला एक वाक्य बनाओ। वह तैयार होने लगी, यानी उसने शुरू कर दिया है खुद को तैयार करना, ठीक है। वह खोदने लगा तो शुरू कर दिया है। वह भागने लगा तो शुरू किया है, तो शुरू किया। एक एक वाक्य बनाने की कोशिश करो तब बेहतरीन हिंदी हो पाती है। अच्छा जी, अच्छा भैया, इसमें एक होती है आरंभ बोधक, एक होती है इसमें समाप्ति बोधक। कौन सी होती है? समाप्ति बोधक। समाप्ति बोधक संयुक्त क्रिया। ये क्या मतलब है? तो भैया काम को समाप्त कर दो ना भाई। समाप्त कैसे होगा? समाप्त होगा राम खाना खा चुका है, यानी काम क्या हो गया है? क्रिया। खाना क्या हो चुका है प्यारे बच्चे? खाना क्रिया खत्म हो चुकी है, वो खाना खा चुका है। बनाओ एक एक वाक्य जिससे क्या हो जाए, क्रिया समाप्त हो जाए। अनुमति बोधक, अनुमति बोधक, ठीक है, क्या बोलेंगे? अनुमति बोधक, जिसमें अनुमति दे दी जाए। अनुमति दे दी जाए तो भैया कैसे बनेगा? उसे, उसे जाने दो, उसे पानी पिलाओ, अनुमति दे दी, स्वीकृति दे दी, स्वीकृति दे दी, ठीक है, तो उसे जाने दो। एक एक वाक्य सोचो, उसे खेलने दो, उसे परेशान मत करो, ठीक है। अनुमति क्या बोलोगे? तुम खेलने जा सकते हो। और प्यारे बच्चे एक होता है आपका अवकाश बोधक। कौन सी? अवकाश बोधक। अवकाश बोधक होती है प्यारे बच्चे जिसमें थोड़ा सा गैप आता है। जैसे हम बात करते हैं अवकाश बोधक में, मुझे एक वाक्य लिखता हूं, मुझे बहुत मुश्किल से समय मिला है। जब समय की बात हो, मुझे बहुत मुश्किल से समय मिला, क्या बोलेंगे? ये गैप आ गया ना उसको, क्या बोलेंगे? मुझे बहुत मुश्किल से समय मिला, तो एक अवकाश हो गया, एक गैप आ गया। अवकाश तो जानते हो ना भाई, छुट्टी को कहते हैं अवकाश। बहुत बढ़िया, मेरी उससे बात पूरी नहीं हो पाई, बहुत बढ़िया लिखा है। ये हमारे कोई दिल जले भाई हैं, उन्होंने लिखा है मेरी उससे बात पूरी नहीं हो पाई, मतलब बात के बीच में क्या आ गया? गैप आ गया। बहुत जियो मेरे शेर, अरे जियो हमारे लाला। अनुमति अवकाश बोधक हो गया। एक होता है प्यारे बच्चे इसी में आवश्यकता बोधक, यानी जिस चीज की क्या हो आपको आवश्यकता हो, ठीक है। हमें यह क्लास लेनी चाहिए, तो ये आवश्यकता है परीक्षा की, एसएससी जीडी की ये मांग है, हमें यह क्लास लेनी चाहिए, ठीक है। और भी कोई हम बोल सकते हैं, तुम्हें पढ़ना चाहिए, क्योंकि घर की स्थिति को बदलने का प्यारे बच्चे ये आपका कर्तव्य है। और कल क्या पंक्तियां लिखी थी मैंने, तुमने पढ़ी? क्या बोला था मैंने? ये एसएससी जीडी की नौकरी नहीं, ये कर्तव्य पथ है। ये एसएससी जीडी की नौकरी नहीं, ये कर्तव्य पथ है। मेरी मां, मेरी मां मेरी कामयाबी को मुझे रोज रोज प्यारे बच्चे भीगी सी आंखों से देखती, उसकी दुआओं से, उसकी दुआओं से सफलता की ओर बढ़ता, ये एक विजय रथ है।
तो प्यारे बच्चे कल आप सीमाओं पर होंगे। और मैं हमेशा कहता हूं किसी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से भी बड़ा कर्तव्य आप, हालांकि हर किसी का अपना कर्तव्य होता है, लेकिन जो सीमाओं पर खड़ा है ना वो सबसे बड़ा, सबसे बड़ा प्यारे बच्चे अपने कर्तव्य का निर्वहन करता है, उसका सानी कोई नहीं हो सकता। वो अगली सख्त तुम होगे इस देश की पहली पंक्ति प्यारे बच्चे, तुम में से वो बच्चे होंगे, वो नहीं जो आलसी है, वो बॉर्डर पर नहीं जाना चाहिए। देश को जब पाकिस्तानी आएंगे तो वो प्यारे बच्चे सो जाएगा, ऐसा तो नहीं जाना चाहिए ना। जो एक पेन नहीं उठा पा रहा है तो प्यारे बच्चे वो कल को ए के फोर्टी सेवन क्या उठाएगा। तो क्या बोलेंगे? निश्चय बोधक बता दो। निश्चय यानी जिसमें निश्चित बात हो वह उसको जरूर माफ करेगा, वह उसको जरूर माफ करेगा, जरूर माफ कर, जरूर निश्चित बात हो गई। सविता उससे जरूर बात करेगी, सविता उससे जरूर क्या बोलेंगे? बात करेगी। तो ये हो गया निश्चय बोधक संयुक्त क्रिया। एक होता है प्यारे बच्चे, और इसको इंपोर्टेंट मार्क कर लो, इंपोर्टेंट तो एक एक शब्द लिख रहा हूं मैं आपके लिए। नित्यता बोधक क्या होता है? जिसमें काम लगातार जारी रहे, हवा चल रही है। और एक एक वाक्य आपसे जानना चाहूंगा प्यारे बच्चे, इसमें हवा चल रही है, या मैं बोलूं हवा तो बहती है जी, तो बहना लिख सकते हैं हम, हवा बह रही है, ठीक है, चलने की बजाय अगर बह बोले हवा बह रही है। आप बताओ नित्यता यानी जिसमें काम चल रहा हो, चल रहा हो, ठीक है। अभ्यास बोधक होता है एक। अभ्यास बोधक में क्या होती है? इसमें प्रैक्टिस की बात होती है, प्रैक्टिस कह ले तो ताहे वाली चीजें, वह प्रतिदिन खेलता है, तो अभ्यास हो रहा है ना, मैं रोज पढ़ता हूं, तो आप अभ्यास कर रहे हैं ना, वह प्रतिदिन खेलता है, क्या बोलता है? प्रतिदिन खेलता है। एक बच्चा कह रहा भैया जी दिल धड़क रहा है, ये नित्यता बोधक है। हाँ, वो नित्य अपना काम कर रहा है, नित्य जब काम जारी रहे। बहुत बढ़िया, <laughs> बहुत शानदार। दिल जलो की इस फौज में हम रात को ग्यारह बजे आ चुके हैं भैया, हमें नहीं पता था, हम तो सोच रहे थे ये छोटा बच्चा बड़ा खोटा बच्चा निकला। इच्छा बोधक क्या बोलोगे? इच्छा बोधक। तो इच्छा बोधक की अगर बात करें हम, तो जिसमें प्यारे बच्चे इच्छा की बात आए, इच्छा, इच्छा है मैं तुमसे बातें करना चाहता हूं, तो ये क्या हो गया? चाह हो गई। मैं तुमसे बातें करना चाहता हूं, मैं भारत मां की सेवा करना चाहता हूं। क्या बोले? मैं भारत मां की सेवा करना चाहता हूं। और इस दुनिया में ये दो ही मां हैं जो बदले में कुछ नहीं लेती, एक मेरी मां और प्यारे बच्चे एक भारत मां। तो इनके लिए तो हम करेंगे। तो क्या बोलेंगे? मैं तुमसे बातें करना चाहता हूं, ये इच्छा बोधक है। भाई पढ़ लिया करो, पढ़, बिगर पढ़े कुछ भी नहीं हो पाएगा। पुनरुक्त बोधक कौन सी होती हैं? ये अंतिम है। पुनरुक्त बोधक ध्यान से पढ़ना और इनसे वाक्य बनाने की कोशिश करना। पुनरुक्त बोधक है जिसमें दो क्रिया योजक से आ जाए। रमेश खेलना कूदना पसंद करता है, तो आ गई खेलना कूदना। रमेश खेलना कूदना पसंद करता है, क्या करता है? पसंद करता है, बोलेंगे भाई। तो जब एक साथ आ जाए, वह खाना, क्या बोलते हैं, वह खाने पीने का शौकीन है, ऐसे बोल दें, तो दो क्रियाएं एक साथ आ जाए, कोई दिक्कत, कोई परेशानी, बोलेंगे एक बार, ठीक है भैया। अब बात को समझो, आगे बात को समझेंगे। आगे क्या बात है जी? आगे बड़ी महत्वपूर्ण बात आती है, एक कर्मक और द्विकर्मक क्रिया। अंतिम है ये क्रिया का, एक कर्मक और द्विकर्मक। एक एक लाइन में समझ जाओगे भाई। एक कर्मक क्या नाम दिख रहा है? एक कर्म। द्विकर्मक कितने कर्म है भैया? बोलो कितने कर्म हैं? द्विकर्मक एक कर्म। देखना, राम फुटबॉल खेलता है, राम फुटबॉल खेलता है, इसमें बोलना कितने कर्म हैं भाई? खेलना तो प्यारे बच्चे क्या हो गई? क्रिया हो गई। भाई ये क्या है? खेलना, ये तो क्रिया शब्द हो गया। राम क्या हो गया प्यारे बच्चे? ये कर्ता हो गया, काम को करने वाला, यही तो खेलता है, यही सब्जेक्ट है। फुटबॉल क्या है? कर्म है। तो कितने कर्म आए बोलो भाई, कर्म कितने? अरे बोलो तो सही भाई, बोलने में भी दिक्कत हो रही है क्या भैया? बोल रहे हैं बैठ के, लेकिन कमेंट सेक्शन में आवाज नहीं आती। अच्छा, द्विकर्मक क्या होती है? बोलना, ऐसे बोलो, नवीन भैया ने भैया ने छात्रों को छात्रों को हिंदी पढ़ाई। बोलो, छात्रों को हिंदी पढ़ाई। तो बोलेंगे भैया कौन है कर्ता? कर्ता हो गए हम, काम को करने वाला, जो काम को करता है। क्रिया क्या हो गई? पढ़ाना। पढ़ाना हो गई प्यारे बच्चे क्या क्रिया। छात्र क्या है, क्या पढ़ाई? हिंदी पढ़ाई। एक तो जवाब मिलता है क्या, और एक जवाब मिलता है किसको। माली ने पौधों को पानी दिया। क्या दिया? पानी दिया। किसको दिया? पौधों को दिया। तो प्यारे बच्चे ये क्या है? ये दो कर्म हो गए, एक छात्र और एक हिंदी। और जब दो कर्म वाक्य में आ जाएं तो क्रिया क्या हो जाती है? द्विकर्मक। क्या बोलोगे? द्विकर्मक क्रिया हो जाती है। ठीक है, क्या बोलोगे? तब भैया जी क्रिया हो जाती है हमारी द्विकर्मक क्रिया। और जो मुख्य बात जिसका जवाब हमको क्या से मिलता है, क्या पढ़ाई? हिंदी पढ़ाई। तो ये मुख्य कर्म होता है। क्या होता है ये? ये मुख्य कर्म होता है। और किसको से जिसका जवाब मिले, ये प्यारे बच्चे गौण कर्म होता है, गायब जिसको हम बोलते हैं, यानी जो प्रमुख नहीं होता। ठीक है भैया, कोई दिक्कत? मेरे किसी लाल लाली को कोई दिक्कत? एक उत्साह से बताओ, बोलेंगे, बहुत बोलेंगे, बहुत बढ़िया। चलो बहुत शानदार भी कमेंट पढ़ाएंगे बच्चों के, एक बार बोलेंगे भाई फटाफट से। नहीं, नित्यता बोधक प्यारे बच्चे, एक बच्चा कह रहा है सहायक और नित्यता में क्या अंतर है? नित्यता बोधक आपका एक प्रकार है, एक प्रकार है संयुक्त क्रिया के अंदर। तो या तो संयुक्त क्रिया आपको विकल्प में देगा वो सारे ऑप्शन संयुक्त क्रिया के जो मैंने प्रकार बताए हैं, या फिर सहायक क्रिया से पूछेगा तो मुख्य क्रियाओं के नाम देगा, तब आपको कृदंत देगा, प्रेरणार्थक देगा, सहायक पूछेगा, और संयुक्त तो देगा नहीं, कोई और देगा। और अगर संयुक्त के विकल्पों में से जानना चाह रहा है, जैसे आज क्वेश्चन बने, तो संयुक्त की जो क्रिया है उसके प्यारे बच्चे प्रकार आपको देगा। ठीक है, नहीं थैंक यू सो मच कुछ नहीं, थैंक यू वैंक यू नहीं बोलना है, थैंक यू बोलोगे तो फिर बात गड़बड़ में आ जाएगी। ये प्यारे बच्चे अपना कर्तव्य है, आपका कर्तव्य है। पता है क्या हुआ था? दिल्ली पुलिस का ऐसे ही पेपर हुआ था 2020 में।
कंप्यूटर पहली शिफ्ट में जो बच्चा देके आया, बच्चों को पैटर्न एकदम से बदल दिया कंप्यूटर का। एक या दो क्वेश्चन बच्चों के, तीन या चार, बहुत सारे बच्चे उस समय नौकरी नहीं ले पाए थे उसको, लेकिन हमने तुरंत पैटर्न समझा, तुरंत बच्चों के लिए मैराथन क्लास की। उस समय पर आप देखोगे आज भी यूट्यूब पर है वो वर्ड और एक्सेल की क्लास। उसके बाद के जितने भी बच्चे थे वो सब आठ, नौ और दस तक। तो ये बहुत जरूरी है, अब हमको तो बदलाव करने होंगे ना, और आपके साथ है, आपकी परीक्षा जब तक चलती रहती है। ओके, कोई दिक्कत? प्यारे बच्चे चौथे और बड़े चैप्टर पर आते हैं, फिर तो दो छोटे चैप्टर बचेंगे। क्या? विशेषण, बड़ा छोटा सा चैप्टर है। विशेषण क्या करता है बच्चा? तो आप कहेंगे विशेषण भैया जी संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताता है। क्या करता है ये? संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताता है। अभी तो समझाया था आपको, फिर से समझाएंगे। संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताता है। संज्ञा जान चुके भाई, यस और नो। सर्वनाम जान चुके अब ऐसे सीखा जाता धीरे धीरे। एकदम से सोचोगे कि भैया कि एकदम से सीख जाऊं सब कुछ, नहीं भाई, फिर तो पनिशमेंट मिलेगा पेपर में। तो क्या बोलोगे? संज्ञा सर्वनाम की विशेषता। मैंने बोला भाई राम राम सुंदर है, तो बोलना इसमें मुझे बताओ एक बार, एक बार मुझे बताओ इसमें संज्ञा कौन सी है, संज्ञा बताओ। आप कहेंगे भैया अब तो ऐसा मत पूछो, अब तो एक्सपर्ट हो गए संज्ञा ढूंढने में। राम व्यक्तिवाचक संज्ञा है। राम कैसा है? तो विशेषण जवाब देता है कैसा का। इसका जवाब देता है कैसा का। राम सुंदर है, राम काला है, बबीता लंबी है, ठीक है, सुनीता छोटी है, ठीक है। मैं आपसे बोल दूं सिद्धि, क्या बोलेंगे? सिद्धि, सिद्धि बहुत सुंदर है, सिद्धि बहुत सुंदर है। आप कहोगे भैया कौन इसमें, क्या बोलोगे, कौन है इसमें प्यारे बच्चे आपका संज्ञा शब्द? तो आप कहेंगे भैया सिद्धि है। विशेषता क्या है? सिद्धि सुंदर है। ये क्या है प्यारे बच्चे? ये विशेषता है, ये विशेषण हो गया। तो भैया फिर बहुत क्या है? बहुत प्यारे बच्चे जो विशेषण पर भी जोर डाले।
जो विशेषण पर भी जोर डाले, यानी जो विशेषण से पहले लग जाए, इसको हम बोलते हैं प्रविशेषण। क्या बोलोगे? प्रविशेषण कहते हैं। प्रविशेषण जो विशेषण से पहले। फिर एक वाक्य लिख रहा हूं प्यारे बच्चे, कोई ना एक मिनट का और समय लगेगा, तो हम क्या बोलेंगे? एक उदाहरण लिखा मैंने आपके लिए, क्या बोलेंगे? एक उदाहरण लिखा प्यारे बच्चे मैंने आपके लिए, राम बहुत अच्छा है। इसमें प्यारे बच्चे मुझे बताओ आपका विशेषण कौन सा है, संज्ञा कौन सा है और प्रविशेषण कौन सा है? तो आप कहोगे भैया जी बहुत आसान है, राम संज्ञा शब्द है, बहुत क्या है आपका, पहले विशेषण ढूंढ लो, अच्छा क्या है, ये विशेषण है, और जो विशेषण की विशेषता बताए वो प्रविशेषण है। क्या है बच्चा? वो प्रविशेषण है। समझे बात को? बोलेंगे क्या कहेंगे भैया? एक बच्चा कह रहा सुंदर तो भाव है। बेटा सुंदरता होता भाव, सुंदर भाव नहीं होता। सुंदर शब्द से, सुंदर विशेषण से बनने वाला शब्द सुंदरता, अभी तो बताया था, आज ही बनवाया था आपसे भाववाचक में। है भाई बच्चू, बच्चू अकल के कच्चू, तो क्या बोलेंगे? राम बहुत अच्छा है। तो बात समझ में आई इतनी कि विशेषण क्या है। अच्छा, अब हम बात करते हैं विशेषण के भेद। दो तरह से इसकी बात हम करते हैं प्यारे बच्चे। विशेषण के भेद, एक तो हम पढ़ते हैं प्यारे बच्चे आपका किससे, अगर हम बात करें किसकी बात, उद्देश्य विशेषण। उद्देश्य विशेषण होता है एक तो, और एक होता है आपका विधेय विशेषण। उद्देश्य विशेषण, और दूसरा हमारा प्यारे बच्चे होता है विधेय विशेषण। क्या होता है भैया? विधेय विशेषण आपका होता है। अच्छा, उद्देश्य विशेषण हम कैसे जानेंगे? बहुत आसान है भाई, देखो ना उद्देश्य विशेषण क्या होता है। यह प्यारी लड़की है, यह प्यारी लड़की है, ठीक है। और एक वाक्य में उल्टा लिखूंगा थोड़ा, यह लड़की प्यारी है, यह लड़की प्यारी है। यहीं से समझना होगा। देखो जरा ध्यान से क्या मैं बात बता रहा हूं।
तो प्यारे बच्चे मैं अगर बोलूं इसमें हम किसकी बात कर रहे हैं इस वाक्य में, बताना जरा। तो बात तो विशेष्य की होती है, यानी संज्ञा की बात होती है या सर्वनाम की। तो लड़की एक संज्ञा शब्द है या नहीं है? और लड़की की विशेषता क्या है, कैसी है लड़की? प्यारी है। तो ये क्या है, विशेषण है या नहीं है? विशेषण है या नहीं है? और संज्ञा को हम हमेशा, संज्ञा या सर्वनाम को हम विशेष्य कहते हैं। ये परिभाषा है, याद रख लेना। किसी भी शब्द को विशेष्य तब कहेंगे जब वो संज्ञा या सर्वनाम है। यह लड़की प्यारी है, बात किसकी चल रही है? लड़की की। तो ये प्यारे बच्चे क्या है? संज्ञा है। लड़की कैसी है? प्यारी है। ये क्या है प्यारे बच्चे? ये विशेषण है भैया जी। तो दोनों वाक्यों में अंतर क्या है भैया, जरा समझाओ ना, समझो। यहां विशेष्य की जो विशेषता बताई वो पहले बताई या बाद में? लड़की की विशेषता पहले ही बता दी या बाद में? बोलना पड़ेगा भाई अब तो, पहले या बाद में? बोलो भैया, पहले बताई है या बाद में? तो आप कहेंगे भैया पहले बता दी। और जब प्यारे बच्चे क्या बोलोगे, जब विशेषण पहले हो, क्या हो? विशेषण जब पहले आ जाए, विशेषण जब पहले आ जाए, किससे? विशेष्य से, संज्ञा से, तो उद्देश्य विशेषण होगा। और जब संज्ञा क्या होता है? विशेष्य। जब विशेषण कब आए भैया? जब विशेषण बाद में आए। बाद में आया ना, लड़की की तारीफ बाद में हुई, तारीफ ही तो विशेषता है, तारीफ ही तो विशेषण है, तारीफ, बुराई, ये सब विशेषण है। तो बात समझे, हम सब करके बता दो, उद्देश्य विशेषण, विधेय विशेषण सही समझ में आया? तो हम आपको फिर आज का क्वेश्चन बताते हैं, आज क्या पूछा गया। विशेषण से प्यारे बच्चे क्वेश्चन पूछा गया, उसकी अवस्था से एक क्वेश्चन, और एक क्वेश्चन पूछा गया प्यारे बच्चे विशेषण के दूसरे भेद, दूसरे भेद यानी कि संरचना के आधार पर, संरचना के आधार पर या प्रयोग के आधार पर प्यारे बच्चे संरचना के आधार पर होते हैं इसके चार भेद। कितने भेद होते हैं भैया? चार भेद होते हैं। चार भेद भैया जी कौन से होते हैं? बड़े आराम से समझना, प्यार से, रात के चक्कर में भाग मत जाना, है ना, कायर मत बन जाना बस। अच्छा लिख के बताओ कौन कौन कायर है।
मजाक कर रहा हूं, नींद आए तो सो जाना, आंखों में दर्द हो तो सो जाना, क्लास आप बाद में देख सकते हो। कोई ऐसी लिमिटेशन नहीं है कि आप अभी लाइव देखेंगे, लेकिन कल आपका परीक्षा है, परसों आपका या दो चार दिन बाद परीक्षा है, तो थोड़ा संघर्षरत रहिए। <laughs> कोई कोई तो कह रहा मैं हूं जी कायर। <laughs> ऐसे बच्चे नॉटी बच्चे हैं। संख्यावाचक, परिमाणवाचक, क्या बोलेंगे? परिमाणवाचक, ठीक है। तीसरा प्यारे बच्चे क्या है? सार्वनामिक विशेषण है। क्या है? सार्वनामिक विशेषण होता है। क्या बोलोगे? संख्यावाचक विशेषण, ठीक है। यही समझना, एक लाइन में समझेंगे इसको, इन्हीं चार लाइन में। संख्यावाचक विशेषण हो गया प्यारे बच्चे। और चौथा होता है गुणवाचक विशेषण, गुणवाचक विशेषण होता है। तो विशेषण तो बच्चा समझ गए भैया कि भैया जी विशेषण क्या होता है, जो किसी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताता है, ठीक है। तो संख्यावाचक की अगर हम बात करते हैं तो संख्यावाचक तो प्यारे बच्चे एक तो होता है निश्चित, क्या होता है? निश्चित संख्यावाचक, और एक होता है अनिश्चित संख्यावाचक। क्या बोलोगे? अनिश्चित संख्यावाचक। संख्या यानी कि जिसकी गिनती हो पाए। इन चारों में से पूछेगा आपसे, एक लाइन लिख करके देगा और मैं आपका टेस्ट लूंगा, अभी अभी टेस्ट लूंगा। निश्चित, निश्चित क्या होता है प्यारे बच्चे? जिसकी संख्या हो पाए। मैं बोल दूं चार लड़के आए हैं, गिन लोगे या नहीं गिन लोगे? और तुम बताओ, मैं आपसे कह रहा हूं कि चार लड़के आए हैं, मैं आपसे बोल दूं प्यारे बच्चे, क्या मैं आपसे बोल दूं पांच गेंद लाए हैं पिताजी, पिताजी पांच गेंद लेकर के आए हैं, तो अंडरलाइन कर दिया उसने पांच गेंद, तो संख्या इनकी गिनती हो सकती है यस और नो। बोलेंगे सारे बच्चे बताओ यस और नो, गिनती हो सकती है या नहीं? आप कहोगे भैया जी बिल्कुल हो जाएगी। अनिश्चित का मतलब होता है कुछ लड़के आए हैं, तो गिनती क्या कर पाओगे भैया? देखो लड़के गिने तो जा सकते हैं जी, लेकिन उसने संख्या नहीं दी, अनिश्चित हो गया, ठीक है। पांच गेंद, पांच गेंद, मैं बोल दूं पिताजी कुछ गेंद लेकर के आए हैं, आप कहोगे भैया गेंद की गिनती तो हो जाएगी, लेकिन बताई नहीं है संख्या, कुछ दे दी संख्या। तो वाक्य आपसे ऐसे पूछ रहा है, पूछ रहा है कि बाजार में कुछ लड़के खड़े थे, कुछ लड़के को रेखांकित कर लिया, पूछ रहा है कौन सा प्यारे बच्चे विशेषण है, तो आप कहोगे संख्यावाचक, और संख्यावाचक में भी अनिश्चित।
ठीक है। अच्छा, निश्चित के भेद मत पढ़ना भाई, आवृत्ति है, दो गुना तिगुना, ठीक है, क्रमवाचक है आपका पहला दूसरा तीसरा, ये पढ़ने की जरूरत नहीं है, पढ़ने की जरूरत नहीं है। पूर्णांक बोधक बोले एक दो तीन, ऐसे जनरल जानना चाहते हो तो जान लो, बोलते तिगुना चौगुना पांच गुना, तो ये आवृत्ति हो रही है। पहला दूसरा तीसरा, ये क्रम बता रहा है यार, वो पंक्ति में पहले नंबर पे, ये कोई पढ़ने की चीजें हैं क्या? बोलो भाई। परिमाणवाचक निश्चित, क्या बोलोगे? निश्चित परिमाणवाचक, ठीक है, और अनिश्चित। सर जी मोटिवेशन दे दो। बच्चा मैं मोटिवेशन के लिए ये कहता हूं कि हम वो असली औलादे हैं जो जियो के इस मोटिवेशन शब्द का शिकार नहीं है। हमें पता है हमारी जरूरतें क्या है और हम अपनी जरूरतों के हिसाब से अपनी जिंदगी जिएंगे। किसी, क्या बोलोगे, इस मोटिवेशन शब्द के जरिए हम नहीं जिएंगे। हमको पता है अपनी हकीकतें, हमें कहां जाना है। परिमाण क्या होता है? माप तोल। क्या बोलोगे? माप तोल, माप तोल। तो माप तोल की चीजें निश्चित है भैया। अरे सुनते हो जी, दो किलो आलू ले आना। उन्होंने बोला ठीक है ठीक है प्रिय, ले आएंगे दो किलो आलू। चार किलो चीनी, क्या ये गिन करके आएगी क्या चीनी? ए भाई बोलो, चीनी क्या गिन करके लाओगे? तोल कर ही तो लाओगे। आलू गिन कर लाओगे क्या भैया? तोल के ही तो लाओगे। बोलो भाई। हाँ भैया, गिनती करके वाला तो नहीं है भाई कोई जो चीनी को गिन के लाए। आलू के लिए हम भैया कभी कभी मम्मी ये कहती चार आलू, लेकिन दुकानदार तोल के ही देगा भैया, चार आलू नहीं देगा आपको, तोल कर आती है ये चीजें। अनिश्चित होती है प्यारे बच्चे, आपसे बोल दे, क्या बोल दे, दो किलो आलू तो लिखा ही नहीं, जब तक रहेगा समोसे में आलू, जब तक रहूंगा मैं तेरा बन के सालू। कुछ किलो, क्या बोल दे, कुछ किलो आलू कैसे लाओगे? वो कुछ आलू लाए हैं, तो कुछ आलू क्या पता कितने आलू, तो आप कहो भैया गिन लूंगा मैं तो, नहीं किलो की बात करें, कुछ किलो तो माप और तोल के ही पता चलेगा। क्या बोले, कुछ चीनी, तो कैसे पता चलेगा कुछ चीनी आई है, चीनी आई है, पता ही नहीं चल रहा। मैं कर दूं बहुत दूध आया है, बहुत दूध, तो कैसे पता चलेगा आपको बहुत दूध आया है? चार लीटर तो चलो माप तोल करके निश्चित हो गया, तो ये तो फिक्स है, निश्चित है, चार लीटर दूध है। क्या बोलोगे? चार लीटर दूध है।
बच्चा एक बार थम्स अप करके बताओ, क्या परिमाणवाचक बोलो भाई निश्चित और अनिश्चित समझ में आया? तो जब बात पक्की कर दे और गिनती हो पाए तो संख्यावाचक, संख्या यानी गिनती। और जब बात पक्की कर दे और वो चीज नप के या तुल के आती हो, बोल दे वो तीन किलो पनीर लाए तो पनीर नाप के और तोल के ही तो आएगा, है। सार्वनामिक विशेषण, चक्कर आ जाते हैं बच्चों को अगर बहुत ध्यान से नहीं पढ़ते तो। सबसे ज्यादा गलती करते हैं इसको लेकर के। जब आप लोग दोगे ना आगे यूपी पुलिस कोई बच्चे आप में से, तब पता चलेगा तुम्हें। मैंने बोला एक वाक्य लिख लेना बस, और तुमसे लिखवाऊंगा अगला वाक्य, और तुम ही लिखोगे मेरे शेर। यह कुत्ता मेरा है, यह कुत्ता मेरा है। मैंने आपको सर्वनाम पढ़ाया था, अगर तुम कॉपी में लिख रहे हो तो कॉपी का पेज खोल के देखो। सर्वनाम में मैंने आपको बताया निश्चयवाचक सर्वनाम, तो क्या मैंने वहां वाक्य बोला होगा? या तो बोला होगा यह मेरी पुस्तक है, या कुछ और बोला होगा। देखा वाक्य? सर्वनाम खोलो अपनी कॉपी में, और उस सर्वनाम में जो वो ग्यारह सर्वनाम मैंने लिखवा रखे हैं, जिसमें मैं और तू के नीचे मैंने यह और वह लिखवा रखे हैं, उस यह और वह के दाएं हाथ पर देखो क्या आपने अपनी कॉपी में लिखा है। तो आप कहोगे हाँ भैया। क्या लिखा था भाई, बोलो जरा। बहुत गजब आंसर आएगा, यह वह। बहुत गजब, यह मेरी, लेकिन मैंने बोला यह कुत्ता मेरा है। बच्चा मुझे बता दो यह क्या है, यह क्या है ये? तो आप कहोगे भैया यह जो है ना एक सर्वनाम है, जानते हो, नो डाउट। अच्छा, कुत्ता क्या है? एक संज्ञा है। अब तुमसे चलो पूछ ही लूं, कुत्ता कैसी संज्ञा जरा बताना। कुत्ते के जैसे और कुत्ते होते हैं या नहीं? हाँ जी भैया, जातिवाचक, जातिवाचक है जी। तो क्या बोलेंगे? तो भैया सर्वनाम के बराबर में क्या आ गया आपका? सर्वनाम के पड़ोस में जब संज्ञा आ जाए शुरुआत में, सर्वनाम के पड़ोस में अगर संज्ञा शुरुआत में आ जाए तो सार्वनामिक विशेषण हो जाता है। सार्वनामिक विशेषण सुनो भाई कैसे हो जाता है। एक वाक्य बनाओ ऐसा ही, सर्वनाम से शुरुआत करो और उसके साइड में संज्ञा लिख दो, वह घर मेरा है, यह जूता, या बोल दे यह जूता या यह पेंसिल मेरी है। तो प्यारे बच्चे क्या हो जाएगा बताओ ना भाई। तो सर्वनाम का पड़ोसी शुरुआत में संज्ञा है या नहीं है? सर्वनाम का पड़ोसी संज्ञा, सर्वनाम का पड़ोसी संज्ञा। यह पेन मेरा है, बहुत अच्छे लिख रहे हैं। बिल्ली मेरी है। एक बच्चे का नाम दिखा दो यार, एक कमेंट दिखे, भैया आप ठीक हो? ये अपना दोस्त आकाश कुमार, अब सब लिखने लग जाएंगे। ऐसी मजाक कर रहा हूं, तुम सब अपने हो। तभी तो तुम्हारे लिए प्यारे बच्चे रात को यहां खड़े हैं। भगवान कसम सुबह एक पराठा खाया था, तुम्हारे एसएससी जीडी के पेपर में पूरा दिन चला गया। लेकिन जो बच्चों के शब्द सुने ना, कहीं एग्जाम सेंटर पर, किसी और चैनल पर, किसी ने यूट्यूब पर वीडियो डाल रखी है, टेलीग्राम में जब मैसेज पढ़े ना, जब अपने व्हाट्सएप पे मैसेज पढ़े, तो ऐसा समझो कि ये ऊर्जा कई गुना हो जाती है, कई गुना। कुछ नहीं है प्यारे बच्चे, जिसने मेहनत करी है ना उसके लिए कुछ नहीं है, वो सिलेक्शन लेकर जाएगा इस भर्ती, कोई नहीं रोक सकता उसे। या तो ताकत लगा देंगे, डरना नहीं है। जिनका पेपर लेट है ना उनको डरना नहीं है। कभी सोचो भैया हमारी बारी को क्या होएगा, वही होगा जो मंजूर खुदा होगा, और जो तेरी मेहनत के द्वारा, तेरी मेहनत के द्वारा, तेरी मेहनत को देखते हुए उसने लिखा होगा। तो मेहनत करोगे ना तभी लिखा जाएगा सब, बगैर मेहनत के नहीं लिखा जाता। गुणवाचक विशेषण, तीन विशेषण आंख बंद कर लो, संख्यावाचक, परिमाणवाचक और प्यारे बच्चे सार्वनामिक विशेषण, तीनों क्लियर है। बाकी पूरी दुनिया कहां जाएगी? वो गुणवाचक विशेषण में जाएगी, बात खत्म। सारी दुनिया कहां जाएगी? वो गुणवाचक विशेषण में जाएगी। जैसे गुणवाचक में एक तो गुणी आ जाता है, वह बहुत दयालु व्यक्ति है, वह बहुत ईमानदार व्यक्ति है। तो ईमानदार को क्या नाप तो लोगे, परिमाण बता दोगे क्या इसको? जैसे मैं ऐसे बोल दूं वह ईमानदार व्यक्ति है, तो भैया बोलना जरा, इसको तोल लोगे क्या ईमानदारी को? है इसको भैया जी क्या आप गिल लोगे क्या? है क्या सर्वनाम के बराबर में प्यारे बच्चे संज्ञा शब्द है? तो ना तो परिमाण है ना संख्या है, तो क्या हो गया? गुणवाचक हो गया। बोलो। सौरभ अग्रिहारी कह रहे हैं ये नवीन भैया मेरे भैया हैं। भाई क्या तुम्हारा नहीं हूं मैं बाकी का? ये ऐसा कैसे कह रहे हैं? तो गुण हो प्यारे बच्चे चाहे दोष हो। दोष का मतलब है, मैं बोल दूं झूठा, बेईमान, लालची, तो क्या बोलोगे आप? कहेंगे भैया वह लालची व्यक्ति है। गुण हो चाहे दोष हो, चाहे कोई आकार की बात हो, यह कमरा चौकोर है। आप भी बोलो ना भाई मेरे साथ, यह कमरा छोटा है, बड़ा है। कोई रंग की बात आ जाए, रंग की, लाल नीला की बात आ जाए प्यारे बच्चे रंग की, किसी स्वाद की बात आ जाए स्वाद की, यह खट्टा है, तो खट्टे को नाप तो लोगे क्या? क्या गिल लोगे खट्टे को?
बोलो सब गुणवाचक में जाएंगे। खट्टा बोले या बोले मीठा, दशा पूछ ले आपसे, क्या पूछ ले? कोई दशा पूछ ले। अभी मैं ही पूछूंगा, कोई क्या पूछ ले। जवान बूढ़ा, क्या बोलोगे? जवान बूढ़ा। स्पर्श पूछ ले, स्पर्श मतलब छूने पर कैसा लगे, मुलायम या खुरदरा, ठीक है, मुलायम या खुरदरा बोलते नहीं है वो सॉफ्ट। लड़कियां एकदम से ले लेती हैं ऐसे कपड़ों को मार्केट से, बोलेंगे सो सॉफ्ट, देखो ये कितना सॉफ्ट है। चलो भाई आगे आएंगे। अब समझो, अब मैं तुमसे ऐसे भी तो पूछ सकता, चलो भैया गुणवाचक तो हम पहचान लेंगे, गुणवाचक तो हम पहचान लेंगे, लेकिन मैं आपसे पूछ लूं कि प्यारे बच्चे, यह मैंने आपसे पूछ लिया, यह खट्टा आम है, क्या पूछ लिया मैंने? यह खट्टा आम है। क्या पूछ लिया मैंने? यह खट्टा आम है। अब समझना मेरी बात को ध्यान से, मुझे बताओ कि यह किस प्रकार का प्यारे बच्चे गुणवाचक विशेषण है। तो खट्टा क्या है? स्वाद है, तो ये स्वाद बोधक है। क्या बोलोगे? ये स्वाद बोधक है। भैया बोल दो जरा भाई, इतनी बात समझ में आई, आंख बंद करके बोलो भैया संख्या में गिन लेंगे, पक्की संख्या है तो निश्चित है, संख्या गिनने वाली चीजों में फिक्स नहीं बताया। सब बोलते बहुत लोग आए हैं, लोग तो गिने जा सकते हैं, लेकिन बहुत उसने बोल दिया तो अनिश्चित संख्यावाचक है, लेकिन बोल दे चार लोग आए हैं तो निश्चित संख्यावाचक है। इसी तरह परिमाण माप तोल में प्यारे बच्चे आपसे बोल दे, इसी तरह सार्वनामिक विशेषण में आपसे बोल दे, इसी तरह गुणवाचक में। एक आता है विशेषण की अवस्था। क्या बोलोगे? विशेषण की अवस्था। और विशेषण की कितनी अवस्थाएं होती हैं प्यारे बच्चे? बोले एक मिनट में ये चैप्टर खत्म। आप कहोगे तीन होती हैं भैया। एक तो होती है मूलावस्था, मूलावस्था एक होती है प्यारे बच्चे आपकी, क्या बोलोगे मूल अवस्था के साथ में उत्तर अवस्था, कौन सी? उत्तरावस्था। और एक होती है प्यारे बच्चे आपकी कौन सी? उत्तमावस्था। कौन सी होती है? उत्तमावस्था होती है। ये क्या होती हैं भैया? तो देखो, जैसे मूल अवस्था में किसी वस्तु को हम बोले निम्न या किसी वस्तु को हम बोले उच्च, उत्तर अवस्था क्या होगी? तो उसमें भी तर लग जाएगा, निम्नतर। और उच्चतर की क्या हो जाएगी आपका? उच्चतर हो जाएगा। उत्तम की बात करें तो निम्नतम हो जाएगा और उच्चतर की बात करें तो उच्चतम हो जाएगा। ये क्या होता है ये तो समझाओ भैया।
समझो ये होता क्या है। दरअसल में प्यारे बच्चे जो विशेषण की अवस्थाएं होती हैं ये बताती है मूल अवस्था। जैसे मैं बोल दूं करेला, हमेशा यही बताता हूं, करेला कड़वा है। क्या बोलेंगे? करेला कड़वा है। अच्छा, मैंने यहां करेले की तुलना किसी से की है या नहीं? यस और नो। क्या मैंने करेले के साथ में किसी और का नाम लिया? जैसे मैं यहां पर लेने वाला हूं करेला नीम से कड़वा है, तो मैंने किससे तुलना कर दी यहां पर? नीम और करेले की तुलना प्यारे बच्चे मैंने यहां पर की। की कि नहीं की है बोलो? तो जब किसी से तुलना ना हो तो मूल अवस्था, और जब तुलना हो किसी दूसरे से तो प्यारे बच्चे उत्तर अवस्था, और उत्तम होती है जब सबसे तुलना हो, यानी करेला सबसे कड़वा है। क्या बोलेगा? करेला सबसे सबसे प्यारे बच्चे कड़वा है, यानी कि सभी के बीच में एक तुलना हो तो उत्तम अवस्था होती। एक वाक्य लिखूंगा और मैं पूछूंगा कि विशेषण की कौन सी अवस्था है। क्वेश्चन सुनना मेरा। राम कक्षा में सबसे होशियार है। राम कक्षा में सबसे सबसे होशियार है। राम कक्षा में सबसे होशियार है। और प्लीज बच्चा एक बार बताएंगे सारे दोस्त क्या इसमें आंसर है। भैया लघु का लघुत्तर और लघुत्तम हो जाएगा। बिल्कुल होगा, बिल्कुल होगा मेरे दोस्त, क्यों नहीं होगा। तो क्या कहेंगे भैया? सबसे की बात आ गई और सबसे की बात में उत्तमावस्था होता है। क्या होता है? उत्तमावस्था होता है। और तुम देखना ये क्लास सदियों सदियों तक जानी जाएगी, ये एक एक प्रश्न पक्का करके सिलेक्शन की ओर ले जाएगी। और जब बॉर्डर पे पास होना तो याद रख लेना कि भैया कक्षा काम आई। ठीक है, वो दिक्कत। तो राम कक्षा में सबसे होशियार है, इतनी बात में किसी को कोई दिक्कत भैया? आगे बढ़ें तो आगे 20 मिनट का हमारा काम और बच गया सिर्फ, और काम क्या बच गया प्यारे बच्चे? अब आ जाते हैं हम वाच्य पर। आज पूछा गया, बच्चों में बड़ा शोर रहा भैया, वाच्य वॉइस से क्वेश्चन पूछ रहा है, वॉइस बोलते हैं अंग्रेजी में। वाच्य प्यारे बच्चे तीन प्रकार के होते हैं और दरअसल में तीन ही मिनट का टॉपिक है। क्या बोलेंगे, इसके तीन भेद होते हैं। एक तो होता है, क्या बोलोगे, कर्तृवाच्य। क्या होता है? कर्तृवाच्य होता है। एक होता है प्यारे बच्चे आपका कर्मवाच्य।
क्या होता है? कर्मवाच्य होता है, ठीक है। और एक होता है प्यारे बच्चे आपका भाववाच्य। पूछने को और पढ़ने को तो इस चैप्टर में बहुत कुछ है। अगर मैं आपको ग्रामर पढ़ा रहा होता तो इस अध्याय को मैं आपको दो दिन में पढ़ाता। मैं हिंदी का बड़ा धीमा अध्यापक हूं <laughs> और धीरे धीरे पढ़ा के सिखा के आपको पढ़ाता हूं। तो क्या बोलेंगे? कीर्तरवाच्य, कर्मवाच्य और प्यारे बच्चे भाववाच्य। तो ये होते क्या हैं समझना एक बार बड़े ध्यान से। कीर्तरवाच्य ध्यान से देख सकते हो, कर्म के अनुसार क्रिया होगी। फिर किसके अनुसार? कर्ता के अनुसार। कर्मवाच्य में कर्म के अनुसार और भाववाच्य में भाव आएगा, कोई डाउट ही नहीं है, ठीक है। पीडीएफ डलवा दीजिए सर। प्यारे बच्चे अभी तो मैं पढ़ा रहा हूं, प्लीज कायरता का परिचय ना दे। भागने वालों में नहीं है हम लोग मेरे दोस्त, आपकी वजह से हमारी पहचान है। और हम कहते हैं ना, हमारी नींव आप लोग हो और हमें भरोसा है तुम्हारे ऊपर, भागने वाले नहीं हो। क्लास से आना जाना ये कोई विषय नहीं है, आप यहाँ कभी भी आ सकते हैं, कभी भी जा सकते हैं, है ना। बस अपना ख्याल रखा करिए, बहुत सारा पढ़ा करो, बहुत सारा। बोलेंगे ऊपर दिखाएं भी कमेंट क्या पूछ रहे हैं, सार्वनामिक विशेषण और निश्चयवाचक में सर्वनाम में अंतर बता दो। बेटा विक्रम शर्मा अपनी कॉपी में देखो, अपनी कॉपी में देखो, आपको डाउट हो रहा है। मैंने बोला कि जो प्यारे बच्चे दो वाक्य मैंने बोले थे आपसे, यह मेरी बिल्ली है, यह मेरी बिल्ली है, और एक मैंने आपसे वाक्य बोला था सार्वनामिक विशेषण में, यह बिल्ली मेरी है। ये बहुत बच्चों को कंफ्यूजन होता है कि भैया अंतर क्या है। तो बच्चा जब सर्वनाम का पड़ोसी संज्ञा हो जाए तो क्या होता है? सार्वनामिक विशेषण हो जाता है। क्या हो जाता है? सार्वनामिक विशेषण हो जाता है। और जब सर्वनाम का पड़ोसी सर्वनाम ही रहे तो निश्चयवाचक सर्वनाम हो जाता है। छाप लो अपने दिमाग में, हम सब कर दो भाई, बात समझ में आई है? हमारे भाई ने ध्यान से नहीं देखा था, नहीं तो मैंने समझाया तो वहीं था भैया। आओ जी, क्या बोलोगे? कीर्तरवाच्य। कीर्तरवाच्य में कर्ता की बात आती है। जैसे मैं बोल दूं राम दूध पीता है, क्या बोल दिया मैंने? राम दूध पीता है, ठीक है। या इसमें ने भी इसकी पहचान होती है। जैसे मैं बोल दूं विवेक ने, विवेक ने पुस्तिका पढ़ी, क्या बोलेंगे? विवेक ने पुस्तिका पढ़ी।
तो कर्तृवाच्य में देखो एक पहचान क्या होती है कर्तृवाच्य की, ने, और एक यहां पर ने गायब भी हो सकता है, बोल सकता है राम ने दूध पिया या विवेक ने, ने तो पहचान होती ही है। कर्मवाच्य में क्या होता है, सीता के द्वारा, सीता के द्वारा क्या बोलोगे, सीता के द्वारा क्या बोलेंगे, पुस्तक पढ़ी जाती है। क्या बोलोगे, सीता के द्वारा पुस्तक पढ़ी जाती है। इसमें के द्वारा पहचान होती है। क्या होती है, के द्वारा। जैसे मैं बोल दूं आपसे, बच्चों के द्वारा, बच्चों के द्वारा अखबार पढ़ा जाता है, अखबार पढ़ा जाता है। पहले मैं आपको पहचान सिखा रहा हूं थोड़ा, पढ़ा जाता है। और भाववाच्य में प्यारे बच्चे आती है असमर्थता। क्या बोलेंगे, असमर्थता। तो असमर्थता में क्या होता है, जैसे हम बोलें दादी जी से या सीता से पुस्तक नहीं पढ़ी जाती, दादी जी से नहीं चला जाता। क्या बोलेंगे, दादी जी से चला नहीं जाता। और अगर बोलें राम से, राम से दौड़ा नहीं जाता, दौड़ा नहीं जाता। ठीक है भैया, कोई दिक्कत? तो इसमें भाववाच्य में क्या दर्शाता है, असमर्थता दिखाता है। क्या दिखाता है, असमर्थता दिखाता है। भैया आज वाला क्वेश्चन कैसे पूछा गया था वाच्य का, अभी बताता हूं। इतनी बात समझे, ने के द्वारा और असमर्थता, पहले इतनी बात पे थम्स अप करो और वाक्य सोच सकते हैं आप। ने के द्वारा और असमर्थता, इतनी बात समझ में आई। प्रश्न आपसे पूछा गया प्यारे बच्चे, प्रश्न आपसे पूछा गया ललित के द्वारा, क्या बोला, ललित के द्वारा, ललित के द्वारा नाचा गया, ललित के द्वारा नाचा गया, यह किस प्रकार का वाच्य है, पहले ये पहचानो, तब बताऊंगा प्रश्न कैसा पूछा गया था। तो ललित के द्वारा नाचा गया, तो के द्वारा आप एकदम से पकड़ लोगे, कर्म है, पकड़ लिया। प्रश्न पूछा था ललित के द्वारा नाचा गया को कर्तृवाच्य में बदलो, तो कर्तृवाच्य में तो के द्वारा होता नहीं, बदलो इसको, कैसे बदलो, कठिन काम नहीं है, बहुत आसान काम हो गया। के द्वारा है कर्म पूछ रहा था, इसको कर्तृवाच्य में बदलना है, तो कर्म वाच्य को कर्तृवाच्य में बदलना है, तो क्या ने से बदल जाएंगे, तो क्या बोलोगे, ने, क्या ऐसे लिख दूं, ललित ने नाचा गया, भैया गलत है, ललित ने नाचा ये भी ठीक है, या बोल दें ललित नाचता है, ललित नाचता है, या ललित नाचा।
क्या बोलोगे? ललित ने नाचा या ललित ने नाच किया या ललित नाचता है। कोई दिक्कत? बोलो भैया, कोई परेशानी है क्या किसी को? भाई एक और बदल दो जरा, जब समझूंगा। जैसे मैं क्वेश्चन दे दूं आपको, मैं आपको दे दूं कि सविता खाना खाती है, सविता खाना खाती है, इसमें वाच्य बताना कौन सी वॉइस है इसमें, आप पहले पहचानो। सविता खाना खाती है, इसमें कौन सा वाच्य है? तो आप कहोगे भैया जी कर्तृवाच्य है इसमें। कौन सा है प्यारे बच्चे? कर्तृवाच्य है, है कि नहीं है? भाई वेरी गुड, सबका आंसर आता हुआ कर्तृवाच्य। तो सविता खाना खाती है तो इसको कर्मवाच्य में बदलो। प्यारे बच्चे रिक्वेस्ट है, सबका आंसर चाहिए मुझको एकदम सही, आपकी कॉपी पर, कमेंट सेक्शन में नहीं, आपके मस्तिष्क में। तो आप कहेंगे सविता के द्वारा, के द्वारा से बनाएंगे भैया। अगर विभक्ति गायब है तो भी कर्म है, यहां तो कुछ लिखा हुआ नहीं, ने भी नहीं है, तो क्या है? कर्तर है। सविता के द्वारा, क्या बोलोगे? सविता के द्वारा खाया गया, ये हो गया शॉर्ट में वाच्य, खत्म, इतना करना है। और अगर इसका भाववाच्य बनाना तो क्या बोलोगे? सविता से खाया नहीं जाता, सविता से खाया नहीं जाता, ललित से नाचा नहीं जाता। असमर्थता दर्शा दो, ललित से नाचा नहीं जाता, क्या बोलोगे? सविता से खाया नहीं जाता। या भैया हमेशा असमर्थता होगी? नहीं, जरूरी नहीं है, समर्थता भी हो सकती है। सविता से खाया गया, तो सविता के द्वारा खाया गया तो कर्मवाच्य हो गया, तो सविता से खाया जाता है, वो खा सकती है, समर्थता भी हो सकती है। ललित से नाचा जा सकता है, यानी ललित नाच सकता है, समर्थता दर्शाए, दोनों ही होते हैं। ठीक है, इतनी बात में कोई दिक्कत? बोल दो भाई एक बार, एक बार थम्स अप करो आंख बंद करके कि ने नहीं भूलेंगे, के द्वारा नहीं भूलेंगे, असमर्थता समर्थता को नहीं भूलेंगे, परिवर्तन करेगा और विकल्प देख के भैया सड़ाक कर देंगे, एक सेकंड लगाएंगे। कोई दिक्कत? नो नो नो, ये नो ही चाहिए बस तुम्हारा। और ये अंतिम दस मिनट मुझे दे दो प्यारे बच्चे अव्यय के। क्या बोलोगे? अव्यय। अब मैंने तुमको चार चीज सिखाई, पहले तो चार क्वेश्चन कर लूं तुमसे।
संज्ञा जानते हो प्यारे बच्चे? तो संज्ञा का एक उदाहरण तुमसे पूछूंगा। सर्वनाम जानते हो प्यारे बच्चे? कोई एक सर्वनाम मुझे आप बताना। क्या आप प्यारे बच्चे क्रिया जानते हो? आप उस मुझे उसका आंसर बताना। क्या आप प्यारे बच्चे विशेषण जानते हो? तो उसका आंसर मुझे आप बताना। ठीक है, क्या बोलोगे? विशेषण का आंसर आप मुझे बताना। ध्यान से देखना प्यारे बच्चे, अगर हम बात करें किसकी, संज्ञा की, तो बोल दूं भाई लड़का संज्ञा है या नहीं है? हाँ भैया लड़का तो संज्ञा है। सर्वनाम क्या बोलेंगे? इन्हें बोल सकते हैं, इन्हें बिल्कुल है जी। क्रिया प्यारे बच्चे अगर हम बात करें, किसी क्रिया शब्द को ले लो भाई, जैसे जाता या जाना ले लो, जाता शब्द ले लिया हमने, जाता क्रिया शब्द का उदाहरण है। विशेषण में हमने ले लिया मोटा, क्या ले लिया? मोटा, अच्छा, कुछ भी ले लो, सही लिए ना मैंने शब्द, बोलो एक बार। हाँ जी, खाता ले लो, तुम्हारी मर्जी है, जो कुछ तुम लेना चाहते हो। तो ये हैं प्यारे बच्चे विकारी शब्द। ये क्या है? विकारी शब्द। ये क्या बात आपने कर दी? देखो प्यारे बच्चे, विकार का मतलब होता है चेंज, यानी कि परिवर्तन। तो विकारी शब्द कौन से शब्द होते हैं? इनकी एक छोटी सी परिभाषा मैं आपको दे रहा हूं, जिनमें विकारी शब्द वे शब्द होते हैं जिनमें लिंग, वचन, काल, कारक, काल कारक के अनुसार परिवर्तन हो जाता है। काल कारक के अनुसार क्या हो जाता है? इनमें परिवर्तन प्यारे बच्चे, चेंज इनमें हो जाता है, परिवर्तन हो जाता है। ठीक है जी, अब समझना मेरी बात को कैसे जी। तो विकारी शब्द तो महत्वपूर्ण है, ठीक है जी, मान लिया। तो प्यारे बच्चे एक बात बताओ ना मुझको कि क्या लड़के में लिंग के आधार पर, लिंग बोले तो स्त्रीलिंग और पुल्लिंग के आधार पर चेंज हो सकता है? क्या लड़के शब्द को लिंग के आधार पर बदला जा सकता है? क्या वचन के आधार पर इसको बदला जा सकता है? हाँ जी, लड़के का भैया लिंग के अनुसार लड़की हो जाएगा और वचन के अनुसार लड़के भी बदल जाएगा, बहुवचन भी हो जाएगा। तो बोलो संज्ञा बदलती है या नहीं? यस और नो। आप कहेंगे हाँ, संज्ञा क्या है? विकारी शब्द है। ये तो बदल गया, ये तो बहुत चालाक है, समय देखते ही बदल गया।
सर्वनाम शब्द प्यारे बच्चे, इसे अगर वचन के अनुसार बदले, वचन इन्हें का इन्होंने, इन्होंने, इसे का इसका, उसका उसको, उन्होंने, सब किया जा सकता है सर्वनाम शब्दों का। क्रिया का जाता का जाते हो सकता है, नहीं वह बाजार जाता है और वो बाजार जाते हैं, तो बहुवचन के अनुसार तो यह भी बदल गया। विशेषण का प्यारे बच्चे क्या हो जाएगा? तो मोटा का भैया क्या हो जाएगा? आप कहोगे भैया जी स्त्रीलिंग के अनुसार मोटी हो जाएगा। तो बदले सारे या नहीं? तो हम परिभाषा पर चलते हैं, जो लिंग वचन काल कारक के अनुसार बदल जाते हैं उनको हम विकारी शब्द कहते हैं। क्या बोलते हैं उनको? विकारी शब्द कहते हैं। लेकिन अव्यय क्या होता है? अव्यय होता है अविकारी शब्द। क्या होता है? अविकारी शब्द। तो कभी भी पेपर में पूछे ना आपसे कि अव्यय कौन सा है, छटवाएगा आपसे अव्यय, तो छांट लेना। संज्ञा जानते हो, सर्वनाम जानते हो, जो संज्ञा सर्वनाम क्रिया विशेषण नहीं है वो अव्यय है, वो अव्यय है। अच्छा भैया ऐसा होता है क्या? हाँ जी, अब समझना, चार लाइन और सिखा रहा हूं फिर चले जाना। अविकारी शब्द कौन सा? यहां, इसको बदलना जरा, वहां, कितने बहुवचन बना लो इसके, लेकिन बदलना क्या बदल दोगे इसको? अचानक को बहुवचन बना लो, इसका लिंग बदल लो। प्यारे बच्चे क्या ये चेंज हो जाएगा? परिवर्तित करो। इसलिए किंतु परंतु, भाई बताओ ना भाई, मेरा समर्थन तो करो मेरी बात का, क्या ये शब्द चेंज हो जाएंगे? बोलो। तो कभी भी ऑप्शन में पूछे आपसे कौन सा अव्यय है, छांट लोगे या नहीं? जैसे मैं बता रहा हूं आपसे, क्वेश्चन दिया मैंने, अव्यय पद बताइए, अव्यय पद बताओ, मैंने एक क्वेश्चन दे दिया आपको, अब सुनना फिर आगे की बात तब बताऊंगा। अव्यय पद बताना, एक ऑप्शन तो दे दिया मैंने सड़क, ठीक है भैया जी। दूसरा ऑप्शन मैंने दे दिया प्यारे बच्चे सुंदर, ठीक है। तीसरा ऑप्शन मैंने दे दिया इधर इधर, ठीक है। और चौथा ऑप्शन मैंने दे दिया आपका क्या, जाना। बताना जरा कौन सा हो जाएगा अव्यय पद? जबरदस्त उत्तर आना चाहिए, खतरनाक, यूट्यूब हिल जाना चाहिए, अभी हिलाना यूट्यूब शाम।
तुम लोगों के प्यार एसएससी जीडी के बच्चों ने हमें वो सब कुछ दिया जो संभव नहीं था। आसमान पर लेके गए हो भाई तुम हमें आसमान पर। तुम्हारे लिए कभी भी कभी भी जब तुम कहो तब कोई दिक्कत बोलो भाई, तो क्या बोलोगे? जिनमें लिंग वचन काल कारक के अनुसार परिवर्तन वो विकारी, और जिनमें ना हो वो अविकारी। अव्यय के चार प्रमुख भेद पढ़ लो, गहराई से मत पढ़ने लग जाना, कभी कोई बहका दे यहां से पढ़ लो वहां से नहीं। अंतिम लाइन सुन लो, अव्यय के मुख्य भेद, और ये चार छाप के रखना, पेपर में इनसे क्वेश्चन कभी भी पूछा जा सकता है। नंबर एक, स्थानवाचक, जो स्थान की बात करे, स्थानवाचक, स्थानवाचक, ठीक है, क्रिया विशेषण भी बोलते हैं। कालवाचक बता दो, क्या बोल दे? कालवाचक पूछ ले आपसे प्यारे बच्चे। तीसरा परिमाणवाचक पूछ ले आपसे, क्या पूछ ले? परिमाणवाचक पूछ ले आपसे। और चार है आपसे पूछ ले रीतिवाचक, क्या बोले? चौथा आपसे पूछ ले रीतिवाचक। स्थानवाचक क्या होता है? जब स्थान की बात करें, स्थान की, वह इधर घूम रही है, भैया तुमने हमारा लाला देखा है, आप कहोगे वह उधर घूम रहा है, वह दाईं तरफ है आपके, वह आपके बाएं तरफ जा रही है, तो स्थान बता रहा है। स्थान पूछे वह इधर आ रही है, अंडरलाइन कर दे, कौन सा अव्यय स्थान काल को, क्या समय, यार स्थान ही तो बताएगा यहां से, काल तो समय को बताता है, टाइम बोलते हैं काल को, टाइम। मैं आज आऊंगी तो इसने टाइम बताया, मैं कल जाऊंगी, ठीक है, ये टाइम बताया उसने। मैं अभी आ रहा हूं, ये टाइम है, अभी आ रहा है, अभी। मैं प्रतिदिन ऑफिस आता हूं, ठीक है, बोले मैं प्रतिदिन पांच बजे उठ जाता हूं, तो पांच बजे का क्या मतलब हो गया भैया? प्रतिदिन, ये समय ही तो बता रहा है, समय ही तो बता रहा है। <coughs> एक बच्चे की सुन लो, कह रहा सड़क का सड़कें नहीं हो जाएगा। अब कौन मना कर रहा नहीं होगा भैया, इधर नहीं बदल सकता, इधर ये क्या है? <coughs> तो क्या बोलेंगे भैया, जब आपका समय बताया जाए, समय का मतलब है जब आपका टाइम बताया जाए, टाइम से मतलब है कि काल बता रहा है कि किस समय वो चीज हुई है, ठीक है। परिमाणवाचक क्या होता है? परिमाणवाचक होता है प्यारे बच्चे बहुत बहुत जरा, जरा का मतलब होता है थोड़ा, क्या होता है जरा, मतलब मात्रा ही तो है ये। वह बहुत सारा सामान लाया, वह जरा सा सामान लाया, ठीक है, वह काफी मात्रा में सामान लाया, वह कम चीजें लाया, कम, तो ये परिमाण ही तो है, ये बता रहा है आपको कि मात्रा कितनी है। परिमाण मतलब होता है प्यारे बच्चे क्वांटिटी, क्वांटिटी। और रीतिवाचक बताता है क्रिया का प्रकार, एकाएक बारिश होने लगी, एकदम से, अचानक, अचानक, बेशक, बेशक, ये प्यारे बच्चे सब अव्यय हैं, अव्यय हैं, ठीक है। कोई दिक्कत बोलेंगे भाई, कोई दिक्कत, कोई परेशानी? तो प्यारे बच्चे ये आप सब लोगों के सामने मैंने संज्ञा से लेकर के अव्यय तक ये छह चैप्टर आप लोगों को पढ़ाई। बहुत महत्वपूर्ण अध्याय है प्यारे बच्चे। जो बच्चे बाद में वीडियो को देखेंगे या अभी देख रहे हैं तो आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल क्लास ये रहेगी। प्रश्न देखो अभी तक पूछे गए हैं और जाहिर सी बात है प्रश्न आपसे आगे पूछे जाएंगे, और अगर पूछ लिए तो हम क्या करेंगे, तो हमको तैयार रहना चाहिए, ठीक है। नहीं पूछेगा तो हमारा कोई घाटा इसमें होता नहीं। तो अपना ख्याल रखिए बहुत सारा, बहुत अच्छी मेहनत आप लोग प्यारे बच्चे करते रहिए, और ज़रूर आप लोग कमेंट सेक्शन में एक बार बताएं क्लास आपको कैसी लगी। चाहे आप कुछ भी ना करें, मैं आपसे, मैं आप लोगों से कभी नहीं कहता वीडियो को आप लाइक करें, ये करें, कमेंट करें, शेयर करें। आप लोग पढ़ के अपना सिलेक्शन जरूर ले लें। और प्यारे बच्चे, ये मेरा सौभाग्य है कि परीक्षा के बीच में आपको फिर से ऑल द बेस्ट कहने का एक मौका मिल रहा है, तो फिर से ऑल द बेस्ट. तो याद रखिए प्यारे बच्चे, फिर से कहता हूं, ये एसएससी जीडी की नौकरी नहीं, ये मातृभूमि की सेवा के लिए कर्तव्य पथ है। मेरी माँ की आस से और मेरी माँ की दुआओं से सफलता की तरफ बढ़ता ये एक विजय रथ है, और हम इसको पहुंचाएंगे प्यारे बच्चे मुकाम तक, मिलके पहुंचाएंगे। ख्याल रखिए, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, जय मां Saraswati। Thank you so much.